तो प्यारे बच्चों क्लास नाइन्थ का मैथ का पहला पेपर पंदरा फरवरी और सोला फरवरी को है मौर्निंग प्लस इविनिंग का ठीक है अगर आपने अभी तक किसी प्रकार से तैयारी नहीं किया है तो ये वीडियो आपके लिए मौस्ट इंपोर्टेंट होने वाली ह इस वीडियो में मैं आपको टोटल पूरी बुक के सभी चैप्टर के मौस्ट इंपोर्टेंट कोशन लाइन से करवाने वाला हूँ दोनों मीडियम में एक साथ वही कोशन जो डियो ने पहले ही आपको प्रवाइड कर दिया है प्रैक्टिस के लिए और वही कोशन आपको पेपर में मिलेंगे ठीक है तो आपको अच्छे से समझना है मैं लाइन से सभी चैप्टर के 1,2,3,4 इसी प्रकार लाइन से सभी चैप्टर के मौस्ट इंपोर्टेंट कोशन को डिस्कस करने वाला हूँ तो ध्यान से देखना ताकि समझ में आ जाए तो स्टार्ट करते है चैप्टर 1 से ओके पुरी बात को ध्यान समझना और पूरी वीडियो को भी न इसकिप किये वहे देखना ताकि सारे कोशन समझ में आ जायें दोनों मीडियम में एक साथ ठीक है तो स्टार्ट करते हैं ठीक है तो इस्टार्ट करते हैं निमने लिखित में से कौन आप पर्म पलमीय संख्या आप लिख सकते हैं अगर हम रोट कि बात करें तो देखो ध्यान से दोका वर्गमूल है क्या निकले गदो इसे भी हम पी बटे कि रूप में लिख सकते हैं अगर हम डी ऑप्सन की बात करें रूट 5 से रूट 5 कट जाएगा किवल 2 बचेगा 2 भाई 1 भी लिख सकते हैं तो मतलब की भी option राइट है first में root 5 जिसे हम PY क्योंके root में लिख नहीं सकते हैं ठीक है second question देखो, question है, question 2 on adding to root 7 minus root 11 and root 11 minus root 7 we get, 2 root 7 minus root 11 और root 11 minus root 7 को जोड़ने पर प्राप्त होता है, इसका solution को solve करना पड़ेगा, ध्यान से देखो, answer number two, two root में 7 minus root में 11, यहां पर plus लगा देंगे root 11 minus root 7, ध्यान से देखो, यह minus में और यह plus में है, same है, root 11 plus minus हो जाएगा, तो यहां पर यह cut जाएगा, ठीक है, बचेगा, two root में 7 minus root में 7, अब ध्यान से देखो, यह two time है, और यह one time है, hide है, तो जब minus होगा, तो one time root 7 बनाएगा, मतलब कि जैसे root 7 अगर हम plus करते हैं, यह one time यह, यह one time यह, यह यह कितनी बार हो जाएगा, दो बार, तो दो root 7 आजाएगा, तो same, ऐसे minus भी होगा ना, तो जब एक बचता है, तो ऐसे लिख दिया जाता है, एक hide होता है, ठीक है, तो यहाँ पर b option right हो जाएगा, second में root 7, समझ गहें, अगला question देखो, तो मतलब question first में b option right है, second में भी b option right है, समझ गहें, आगे देखो question number third, question third, represent root 3 on the number line, root 3 को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए, तो solution देखो इसका, ध्यान से देखना, तो जब हम root 3 को संख्या रेखा पर सो करेंगे, निरूपित करेंगे, तो हम इसको लिख सकते हैं सबसे पहले 3 equal to 2 plus 1, ठीक है, और पाइथागोरस theorem से root 3 का square equal to होगा, root 2 का square plus 1 का square, ठीक है, यह सेम यहीं निकलेगा, ठीक है, तो सबसे पहले हम को root 2 सो करना होगा, उसके बाद वो root 3 दिखाएगा, ठीक है, तो ध्यान से देखना, line खीचते हैं, इसके बाद मैं एक line खीचना है, यह 0 है, यह 1 है, और यह 2 है, ठीक है न, माल लेना अपने साब से, एक unit, दो unit, अब यहाँ पर आपको लंब बनाना है, ठीक है, तो कैसे बनाओगे, सबसे पहले क्या करना है, distance ले लो, एक unit की, एक को केंद्र मान कर, भी तक की दूरी लेकर, बी पर आपको नोक रखना है, और एक आर क्यानी की चाप ऐसे लगा देना है, ठीक है, जहाँ पर कट करेगा, उसको बी से मिला देना, सीधा बिलकुल 90 डिगरी होना चाहिए, इस परकार बने गए, ठीक है, यह 90 डिगरी का होगा, समझ गए, अब इसके बाद में क्या करना है, यह मान लो आपका सी है, ठीक है, सी बिंदू है, अब सी को एसे मिला देना, सी को एसे, इस परकार मिला देना, यह बनेगा, रूट टू, ठीक है, और यह वन यूनिट है, तो पाइथा को रस्थिवरम से रूट टू, सो हो गया, इसके बाद क्या करना आपको, इसके बाद क्या करना है, एक को केंद्र मान कर, सी तक डिस्टेंस ले लेना, एक आर कैनी चाप ऐसे लगा देना, ठीक है, एसे, सी तक दूरी लेकर, एक चाप ऐसे लगा देना, यह जहाँ पर कट होगा, यह आपका रूट टू, सो होगा, इसके बाद में, डी से, आपको 90 डिग्री यहाँ पर, पॉइंट सी पर बनाना है, डारेक्ट एसे बना देना, ठीक है, इस परकार, डी से, नाप लेना, और उसके बाद में 90 डिग्री पर एसे मार्क करना, ठीक है, 90 डिग्री, और उस पॉइंट को आपको C से मिलाना है, किसे मिलाना है, C से, इसको आप C से ऐसे मिला दो यह मानलो आपका है D आप करना क्या है ध्यान से देखो जितनी डिस्टेंस यह न A B की उतनी ही B और C की है और उसी डिस्टेंस से C को केंदर मानकर एक आर्क आगे लगा देना है किस परकार यह जहां पर कट करेगा यह मानलो आपका E पॉइंट है E को A से आपको मिलाना है E को A से मिलाना है ठीके ना E बिंदू को A से आप ऐसे मिला देना ठीके यह आपका रूट 3 हो जाएगा समझ गए इसके बाद में आपको यहाँ पर A और E का डिस्टेंस लेना A और E का देखो उसके बाद में ऐसे ही एक आर्क फिर से लगाना है जो इस प्रकार मिलेगा समझ गए यह आपका रूट 3 हो जाएगा ठीके इस प्रकार आपको बनाना है यहाँ पर भी लिख देना यह वन यूनिट है ठीके ज्यान रखना क्लियर है तो इस प्रकार यह रूट 300 हो जाएगा तो आई होप यह समझ में आया होगा अगला कोशन देखते हैं कहीं पर डौट होगा तो कॉमेंट में बता देना आप पेन के इस्तेमाल मत करना पेंसिल प्रकार रबड के इस्तेमाल करना तो यह आपका अंसर नंबर 3 हो जाएगा ठीक है पहले यह लिख लो फिर ऐसे इसको बना लो ठीक है अगला कोशन देखो कोशन नंबर 4 इफ 2 की पावर 5x इंटू 2x इक्वेल टू 5 रूट 32 देन फाइंड दा वैलू ओफ x यदि दो की घाथ 5x गुणे दो की घाथ x बराबर 5 रूट में 32 है तो x का मान ग्याद कीजिए solution देखो 4 का आंसर नंबर 4 दो की घाथ 5x गुणे में 2 की घाथ x बराबर 5 रूट में 32 तो यहाँ पर गुणे के निसान है इसका बेस सेम है तो घाथ इसकी जोड़ जाएगी तो 2 लिखेंगे 5x प्लस x लिख लेंगे घाथ को जोड़ देंगे बराबर यहाँ पर रूट हटेगा तो 1 बटे 5 हो जाएगा 32 से बाहर ठीक है ध्यान रखना तो 2 5x में 1x जोड़ो 6x हो जाएगा बराबर 32 के LCM निकालो 5 बार 2 आएगा ठीक है LCM निकालने पर फिर 1 बटे 5 सेम लिख दिया आगे 2 की घाथ 6x बराबर यहाँ पर हम लिख सकते हैं 2 की पावर 5 यानि 2 की घाथ 5 यह 5 बार है इसे लिए ठीक है गुड़े में 1 बटे 5 लिख दिया बराबर 1 के हो जाएगा तो x बराबर 6 बटे में आ जाएगा ठीक है तो x कमान आएगा 1 बटे 6 तो यह आंसर नमबर आपका 4 हो जाएगा अगला कोशन देखो कहीं पर डाउट होगा तो बता देना कोशन नमबर 5 रिप्रेजेंट 0.7 उपर बार है इंदा फोर्म ओफ पी बाई क्यों 0.7 के उपर बार है कोशन पी बटे क्यों के रूप में व्यक्त कीजिए आंसर नमबर 5 देखो ओके आंसर नमबर 5 हिंदी में लिखेंगे माना x बराबर 0.7 के उपर बार समी करण 1 इंग्लिस मीडियम ओले माना पर लिखेंगे लेट बाकि सेम उतार दो ठीक हिंदी मीडियम में लिखेंगे दोनों तरफ दस से गुणा करने पर इंग्लिस मीडियम ओले लिखेंगे multiplying both sides by 10 अब ध्यान से देखो 10 से multiply क्योंकि पॉइंट देखो 1 10 पर है तो दोनों तरफ 10 से multiply किया अब ध्यान से देखो आगे इधर 10 से multiply होगा तो 10x हो जाएगा इधर multiply करोगे तो 7.7 को पर बार लग जाएगा यहाँ पर 0.7 को पर बार का मतलब है कि 0.7 7 यह से बढ़ता जाएगा ठीक है तो जब 10 से multiply होगा यह पॉइंट यहाँ पर लग जाएगा और फिर से लग जाएगा तो 7.7 को पर बार लग जाएगा ठीक है यह equation 2 हो जाएगा ठीक है ध्यान रखना हिंदी मीडियो माले लिखेंगे समी करनल 2 से घटाने पर यह 2 है इस से 1 घटाने पर इंग्लिज मीडियो माले subtracting equation 1 from 2 ठीक है तो ध्यान से देखो equation 2 इधर क्या है 10x और इधर है x तो 10x माइनस x किया एक को लगा दिया इधर क्या है equation 2 में 7.7 को पर बार है और इधर 0.7 को पर बार है घटा दो 10x यह 1x है ठीक है यह कितना है 1x है 10x में से 1x जाएगा 9x और इधर यह कट जाएगा 7 आ जाएगा ठीक है तो x बराबर आ जाएगा 7 अपन में इधर 9 आ जाएगा ठीक है न x equal to 7 by 9 यह आपका x कमान हो जाएगा P by क्योंके रूप में ठीक है answer 5 हो गया अगला कोशन देखो जहाँ पर डाउट होगा बता देना हिंदी मीडिया माले अपनी लाइन लिखेंगे इंगलिस मीडिया माले अपनी लाइन कोशन 6 है rationalize the denominator of the following निम्न के हर का परिमे करण कीजिए important कोशन एक कोशन ऐसा पेपर में आएगा जरूर तो पहला कोशन देखो 1 अपन में रूट 3 प्लस रूट 5 solution देखो first का पहले answer 6 का first यहाँ पर कोशन लिखा गया है जब हम हर का परिमे करण करते हैं तो नीचे का नंबर सेम लिखकर उपर नीचे गुणा करते हैं फर्क इतना होता है कि अगर plus होता है तो minus लगा देटे हैं minus होता है तो plus यहाँ पर plus है तो ऊपर नीचे minus हो जाएगा समझ गए same ऊपर नीचे इसन नंबर से गुणा किया गया निसान बदल कर अब root 3 minus root 5 का जब एक से गुणा करोगा तो ऊपर same आएगा ठीक है नीचे देखो जान से, इधर root 3 plus root 5, इधर root 3 minus root 5, a square minus b square equal to a plus b, एक bracket में, दूसरे में a minus b, यहाँ पर यह formula apply हो रहा है, तो यह हो जाएगा a square minus b square, a पर root 3 का square, b पर root 5 का square, और जब root 3 का square करोगे, तो double time हो जाएगा, यह 3 निकलेगा, इसी प्रकार root 5 का square करोगे, तो यह भी जोड़ा बनेगा, एक निकलेगा 5, तो direct यहाँ पर लिखा गया 3 minus 5, इधर मैंने समझा दिया है, कि नीचे वाले step में एक ऐसे direct आया, ओके, आगे देखो ध्यान से, आगे हम क्या करेंगे, उपर का number से हम लिखा गया है, 3 minus 5 minus 2 आ जाएगा, अब यहाँ पर, चाहो तो करके, minus 1 बटे 2 कर सकते हो, फिर यह bracket लगा सकते हो, इस प्रकार हो जाएगा आपका अंसर, या फिर, आप minus ऐसे लिखकर, उपर का number bracket में उपर कर दो, और नीचे बटे 2 ऐसे लगा दो, ठीक है, चाहिए लिख लो, चाहिए, आपकी मर्दी है, या फिर दोनों ऐसे लिख लो ओके, ये 6 का first का answer हो जाएगा, समझ गए, कहीं पर भी doubt होगा, तो बता देना, अगला question देखो, 6 का second question है, एक बटे में, root 2 minus root 7, और ये last question है, solution देखो इसका ध्यान से, second answer question same लिखा गया है, फिर से हर का पर्मे करण करेंगे, तो नीचे वाले number का उपर से भी बुना करेंग ठीक, एक का root 2 plus root 7 से गुना करोगे, same आएगा, नीचे फिर से देखो, a minus b, a plus b, same apply हो रहा है, तो बराबर a square minus b square, a पर root 2 का square, b पर root 7 का square, root 2 का square करोगे, तो ये double time जोड़ा बनेगा, इसमें से 2 निकलेगा, root 7 का square करोगे, तो ये same जोड़ा बन जाएगा, इसमें से 7 निकल आगे solve करेंगे, तो जहां से देखो, उपर का number same लिखा गया, नीचे, 2 minus 7 minus 5 आ जाएगा, अब यहाँ पर भी, पहली condition क्या है, minus को common करके, बाहर की तरफ, bracket लगा के, root 2 plus root 7 बटे में 5 लिख सकते हैं, या फिर, उपर 1 common करोगे, minus 1 बटे 5 हो जाएगा, और bracket में 2, root में, plus root मे 7 लिख दो, ठीक है, या आपका अंसर हो जाएगा, दोनों ऐसे लिख लो, चाहे ऐसे रोग दो, चाहे फिर ऐसे, ओके, या आपका अंसर से करेंगे, कोस्टन को, कोस्टन नमबर 1 and 2 are multiple, twice questions, प्रस्ण संख्या एक एवं दो बहुविकल प्रस्ण है, ठीक है, कोस्टन नमबर 1 है, एवरी रेशनल नमबर इज, प्रतेक परिमिय संख्या है, पूर्ण संख्या नहीं होती, प्राकृतिक संख्या नहीं होती, पुर्णांक नहीं होती, वास्तिविक संख्या या रियल नमबर ये होती है, इसमें आपका D option right हो जाएगा, ना ही whole number होगा, ना ही natural number, ना ही integer, ठी right answer आपका है, रियल नमबर यानि की वास्तिविक संख्या option number D, second question, which of the following is an irrational number, निमनी लिखित में से, कौन सी एक आपरिमिय संख्या है, आपरिमिय संख्या मतलब जिसे हम PYQ के रूप में ना लिख सकें, ठीक है, यची ध्यान में रखना, तो A option root 25 है, इसका मतलब 5 गुणे 5 होगा, जोड़े में इसे 5 निकलेगा, और इसे हम 5 बटेक लिख सकते हैं, मतलब यह है, उसके बाद में B option, root में 8, upon में 2 है, 2 से cut करो, 2 अंजा 2, 248, मतलब root में 4 मिला, तो यहां से आपको 2 मिल जाएगा, ठीक है, दो कवर गमूले, मतलब यह भी है, इसे हम 2 बटेक लिख सकते हैं, option D, root 49 का मतलब 7 into 7, 7 निकलेगा, root में से, इसको हम 7 Y1 भी लिख सकते हैं, PYQ की form में, मतलब यह भी है, C option देखो, root 18 का LCM निकालोगे, तो लिखोगे 2 into 3 into 3, ठीक है, यह बनेगा pair, बाहर निकलाएगा, अंदर 2 बचेगा, तो इसे हम PYQ के रूप में नहीं लिख सकते हैं, तो C option right होगा, C आप पर में संख्या, यानि कि irrational number, ठीक है, आगे देखो, question 3, simplify, हल कीजिए, question है, solution देखो ध्यान से, most important question है, solution, question सेम लिखा गया, उपर के नंबर सेम लिखा गया, 4 बटे, 64 के LCM निकालो, इधर मैंने निकाल दिया समझने के लिए, दो कितनी बार निकला, एक, दो, तिन, चार, पांच, छे, लिख सकते हैं, दो की पावर छे, 64 पर, और, सेम बांकी, माइनस, दो बटे तीन, इसकी पावर इसे लगा दिया, फिर, प्लस, एक बटे सेम लिखा, 625 के LCM निकालेंगे, पांच आएगा, चार बार, तो 625 पर, लिख सकते हैं, पांच की पावर चार, ब्रेकट लगा कर, पावर माइनस, 3 एपान 4, सेम लिख दिया, आगे, प्लस पे प्लस लगाया, फिर से, दो, दो बटे, 243 को, लिख सकते हो, तीन की पावर पांच, यहां LCM निकाल दिया, ठी तो यहां पर हम लिख सकते हैं, तीन की पावर पांच, पावर माइनस, एक बटे पांच, सेम लिख दिया गया, समझ गए, 64, 625, 243 का LCM निकाल लेना, इसकी पावर को कनवर्ड करके, इस प्रकार हम लिख सकते हैं, बांकि सब कुछ सेम लिखा गया, आगे, ध्यान से देख तो दो की पावर छे गुणे, माइनस दो बटे तिन लिख दिया जाएगा, इसी प्रकार प्लस एक लिखा गया, पांच की पावर चार, ब्रेकट हटाओ, गुणे, माइनस तीन बटे चार लिखा गया, प्लस पे प्लस, दो बटे, तीन की पावर पांच, गुणे लग माइनस चार ठीक है लिखा गया इसी प्रकार प्लस एक बटे चार से चार कट गया पांच की पावर माइनस तीन लिखा गया फिर प्लस पे प्लस उपर दो का दो लिखा गया पांच से पांच कट गया तीन की पावर माइनस एक लिखा गया, ठीक है, मतलब उपर का नमबर, सेम लिखा गया है, नीचे solve कर लेना, cut कर दो 3, 2, 6, 2 की पावर माइनस 4 4's 4 cut हो गया, 5 की पावर माइनस 3, 5's 5 cut 3 की पावर माइनस 1 लिखा गया आगे देखो, अब यहाँ पर हम यह formula apply करेंगे, ठीक है अगर बटे में पावर माइनस में है, तो यह formula लगाते है, एक बटे, एक की पावर माइनस M, यह बराबर हो जाता है एक की पावर प्लस M के तो उपर के नमबर 4, सेम रहेगा, यह उपर जाएगा तो 2 की पावर माइनस के साथ प्लस में हो जाएगी इसी प्रकार प्लस रहेगा एक लिखा गया गुणे लग जाएगा नीचे वाली पावर उपर प्लस में हो जाएगी से में से प्लस दो गुणे तिन के पावर प्लस एक हो जाएगी ठीक है यहाँ पर यह फोर्मुला लगाया गया है ध्यान रखना अब स एक लिखो ना लिखो आपकी मर्जी है 125 आएगा अब यह सोल्व करोगे तो दो गुणे तीन है तीन की पावर एक मतलब एक बार है दो तीन चेह आजाएगा इसको गुणा करो तीनों को एक साथ प्लस करना प्लस की निशान लगा देना 195 आपको आंसर मिलेगा ठीक है आंसर थर्ड हो जाएगा एसा ही लिख लो ठीक है आंसर थर्ड अगला कोशन देखो कोशन नमबर 4 मतलब इसको ओम लिख सकते हैं 2.57 के उपर बार है मतलब यह नमबर 57 बार बार आ रहा है जरसाइए कि 2.57,57,57 इसी परकार यह बढ़ रहा है मतलब 2.57 को पर बार को पी बाई क्यू के रूप में वेक्त किया जा सकता है जहां पी और क्यू पुरुणांख है और क्यू जीरो के बराबर नहीं है ठीक है सो लिसन देखो most important question है ऐसा question paper में एक जरूर आएगा ध्यान रखना ठीक है एक चीज़ और आप इसे लिखो या फिर इसे लिखो ठीक है यह पूरी term इसके equal है मतलब इसको हम लिख सकते हैं 2.57 के उपर बार ध्यान रखना ओके आगे देखो answer 4 हिंदी में लिखो माना इंग्लिस में let x equal to 2.57 के उपर बार है equation 1 हो जाएगा ठीक है point कितने पर देखो इकाई दहाई सेकड़ा सेकड़े पर है तो हिंदी में लिखो दोनों तरफ 100 से गुणा करने पर इंग्लिस में multiplying both sides by 100 इधर पी 100 से गुणा करो x गुणे 100 इधर 100 से गुणा करो इस प्रकार लिखोगे इधर 100 x हो जाएगा इधर हो जाएगा 2.57.57 के उपर बार क्यों ध्यांस देखो 2.5757 ऐसे ये बढ़ता रहेगा ठीक है तो जब 100 से multiply करोगे तिया point दो अंक आगे खिसक जाएगा यहाँ पर आ जाएगा तो यह हो जाएगा 257.57 के उपर फिरसे बार लगा दिया गया ठीक है यह हो जाएगा equation 2 अब हिंदिम लिखो समी करनर 2 से समी करनर 1 घटाने पर इंग्लिस में by subtracting equation 1 from equation 2 ध्यान से देखो अब 100 X में से X घटा दो इस साइड वाली ट्रम को और 257.57 के उपर बार में से 2.57 के उपर बार घटा दो इस साइड ठीक है समी करनर 2 से 1 घट जाएगा ठीक है यह 1 X है 100 X में से 1 X माइनस होगा 99 X आएगा इधर से हम माइनस करोगे 255 आएगा कैसे आएगा देखो जहां से 257.57 के उपर बार इस में से माइनस करना है 2.57 के उपर बार यह तो कट गया 7 में से 2 जाएगा 552 यह मिलेगा आपको ठीक है यहां पर लिखा गया तो X इकपल टू 255 आप उन में 99 यह आपका हो गया आंसर चाहो तो आप सोड कर लो 3 से कट करोगे नीचे 33 आएगा उपर आएगा 85 यह आपका हो जाएगा अंसर या फिर आप नहीं रोक दो यह पी वाई क्यूं की फॉर में हो जाएगी ठीक है तो यहांसर नंबर आपका 4 हो जाएगा क्लियर है अगला कोशन देखो ध्यान से तो जब हम रूट 3 को संख्या रेखा पर सो करेंगे रूपित करेंगे तो हम इसको लिख सकते हैं सबसे पहले 3 equal to 2 plus 1 ठीक है और पाइथागोरस थेवरम से रूट 3 का स्क्वाइर equal to होगा रूट 2 का स्क्वाइर प्लस 1 का स्क्वाइर ठीक है यह सेम यही निकलेगा ठीक है इसके बाद में एक लाइन खीचना है यह 0 है यह 1 है और यह 2 है ठीक है न माल लेना अपने असाब से एक यूनिट दो यूनिट अब यहाँ पर आपको लंब बनाना यानि कि 90 डिगरी का कोंड बनाना है ठीक है तो कैसे बनाओगे सबसे पहले क्या करना है डिस्टन्स ले लो एक यूनिट की एक को केंदर मान कर बी तक की दूरी लेकर बी पर आपको नोप रखना है और एक आर क्यानी की चाप ऐसे लगा देना है ठीक है जहाँ पर कट करेगा उसको बी से मिला देना सीधा बिलकुल 90 डिगरी होना चाहिए इस परकार बने गए ठ समझगे लिए पर इसके बाद में क्या करना है यह मान लो आपका सी कि ए ठीक है सी बिंद्धू है अब सी को एसे मिला देना सी को सी को एसे से कि इस प्रकार मिला देना यह वनेगा रूट टु ठीक है और यह वगन यूनिट है तो पाइ थाक औरस्थिर्म से रूट टू हो गया. इसके बाद क्या करना आपको? इसके बाद क्या करना है? A को केंत्र मान कर C तक डिश्टेंस ले लेना. 1r क्यानी चाप ऐसे लगा देना. एसे C तक दूरी लेकर एक चाप ऐसे लगा देना यह जहां पर cut होगा यह आपका root to show होगा इसके बाद में D से आपको 90 degree यहां पर point C पर बनाना है डारेक्ट एसे बना देना ठीक है इस परकार D से नाप लेना और उसके बाद में 90 degree पर एसे mark करना ठीक है 90 degree और उस point को आपको C से मिलाना है किस से मिलाना है C से इसको आप C से ऐसे मिला दो यह मानलो आपका है D आप करना क्या है ध्यान से देखो जितनी distance यह ना A B की उतनी ही B और C की है और उसी distance से C को केंदर मान कर एक आर्क आगे लगा देना है किस परकार यह जहां पर cut करेगा यह मानलो आपका E point है E को A से आपको मिलाना है E को A से मिलाना है ठीके ना E बिंदू को A से आप ऐसे मिला देना ठीके यह आपका root 3 हो जाएगा समझ गए इसके बाद में आपको यहां पर A और E का डिस्टेंस लेना ए और E का देको उसके बाद में ऐसे ही एक आर्क फिर से लगाना है जो इस परकार मिलेगा समझ गए यह आपका root 3 हो जाएगा ठीके इस परकार आपको बनाना है यहां पर भी लिख देना यह वन यूनिट है ठीके ज्यान रखना ले रहे तो ऐसे बना लो बच्चों आपका answer 300 हो जाएगा समझ गे तो आई होप यह समझ में आया होगा आगला question देखते हैं आगला question देखते हैं आगे का इस्तेमाल मत करना pencil प्रकार रबड का इस्तेमाल करना okay question number one and two are multiple choice question प्रस्न संख्या एक एवं दो बहुविकल प्रस्न है तो question number one देखो first question is which of the following is the zero of the polynomial px equal to 2x plus 5 निम लिखित में से कौन सा बहुपत px बराबर 2x plus 5 का सुन्यक है तो ध्यान से देखो हम 2x plus 5 है न तो इसको हम बराबर 0 के रखेंगे ठीक है तो 2x बराबर प्लस 5 इधर आएगा माइनस को जाएगा ठीक है तो x बराबर माइनस 5 अपोन में 2 यह आपका अंसर होगा तो माइनस 5 अपोन में 2 कहां पर है d option है first में d right है okay अगला second question which one of the following is not a polynomial निम लिखित में से कौन सा एक बहुपत नहीं है तो बहुपत यह भी है यह भी है यह भी है क्योंकि इनकी घात क्या है पूर्ण संक्या है तो b option आपका right हो जाएगा यह नहीं है ठीक है क्योंकि जो बटे में y है अगर यह उपर जाएगा तो इसकी प्यावर माइनस 1 हो जाएगी जो की possible नहीं होगा तो यहाँ पर आपका b option right है second में ओके अगला question number third है what is the coefficient of x in 3x plus 5x square 3x plus 5x square में x का गुड़ांक क्या है तो x के साथ आपका क्या है जहाँ से देखो number के वाल देखते हैं 3 है ठीक है तो यह आपका answer हो जाएगा 3 ठीक है केवल x पर focus करना है अगर यहाँ पर आपसे पूंचता x square का गुड़ांक तो x square में आपको 5x square में रहा है यहाँ पर answer आप लिखते कितना 5 लेकिन यहाँ पर पूंचा है x तो x के साथ 3 है यह आपका answer हो जाएगा ठीक है लिख लेना अगला question 4 what is the degree of the polynomial y square minus 7y plus 4y cube बहुपत y square minus 7y plus 4y cube की घात क्या है तो सबसे बड़ी पावर देखो इसमें y की पावर 2 है ठीक है ध्यान से देखो इसमें y की पावर 2 है इसमें 1 है इसमें 3 है तो 3 हो जाएगा सबसे बड़ी पावर देखते हैं ठीक है इसका answer होगा 3 तो 3 question में भी आपको answer लिखना है 3 और 4 में भी 3 ठीक है आगे question 5 evaluate 998 square using suitable identity उचित सर्वसम्का का उप्योग करके 998 का वर्ग ज्यात कीजिए solution देखो ध्यान से answer 5 998 की square इसको हम लिख सकते है 1000-2 का whole square 1000 में से 2 minus करोगे सेम आएगा ठीक है इसलिए तो यहाँ पर हम लगेंगे a minus b का whole square equal to a square plus b square minus 2 a b formula लगाएंगे a पर 1000 है b पर 2 है value रखेंगे a का square 1000 के square plus b का square 2 का square फिर 2 पे 2 a पर 1000 बी पर 2 value रखो solve करो इसको double time multiply करना है 1000 गुड़े 1000 पावर है तो आएगा 10 लाख 2 के square करोगे 2 गुड़े 2 कितना आएगा 4 और उसके बाद में इनको multiply करोगे तो यह आएगा 4000 ठीक है इन दोनों प्लस करोगे इतना आ जाएगा minus 4000 माइनस करोगे तो आएगा 9,96,004 यह आपका answer हो जाएगा और इस number को आप double time 998 गुड़े 998 करोगे तब भी आपको यही answer मिलेगा ठीक है अगला question देखो question number 6, question number 6 है verify whether the following are the zeros of the polynomial indicated against them सत्यापित के जे की दिखाए गए मान निम लिखित इस्तितियों में संगत भौपत के सूनियक है या नहीं है ते दो question है इसको हम solve करेंगे 0 आएगा तो होंगे नहीं आएगा तो नहीं होंगे ठीक है solution देखो ध्यान से answer 6 का first question rate से लिखा गया है जहां पर x से यहां हमें रखना है minus 1 upon में 3 तो p x पर minus 1 upon में 3 equal to 3 into x पर minus 1 upon में 3 plus 1 same लिखा गया यहां पर हमको value रख देना है ठीक है आगे solve करोगे तो 3 से 3 कट हो जाएगा minus 1 plus 1 बचेगा जो की 0 आएगा solve करने पर तो English में लिख दो yes Hindi में लिख दो हाँ ठीक है चाहो तो पूरी लाइन लिख दो हाँ यह भवपत का सुन्यक है English में yes it is 0 of polynomial या फिर same ऐसे ही लिख दो second question देखो second भी यहां पर लिखा है मैंने तो same यहां पर हमको यह लिखना है X पर 0 रखना है तो हम P X पर 0 रखेंगे यहां 0 की square 0 into 0 double time 0 आएगा इसमें भी same yes लिखना यानी हाँ ठीक है चाहो तो पूरी लाइन लिख देना first question second question solution देखो ध्यान से दोनों का एक साथ answer number 7 का first red color से question लिखा गया यहां पर हम formula apply करेंगे A square plus 2AB plus B square equal to A plus B का whole square होता है तो A square 9X square को हम लिख सकते हैं 3X का square और इसको अगर आप double time multiply करोगे तब भी आपको यही मिलेगा 9X square ठीक है ध्यान रखना इसके बाद में 2 पर 2 आएगा A पर 3X से 3X आएगा B B पर हम यहां पर Y लिखेंगे क्यों क्योंकि 3 टू जा 6X में Y से multiply होगा तो बीच का number आएगा और बीच का number आना चाहिए तो Y आजाएगा प्लस B square तो B पर हमारा क्या मिल गया Y Y के square हो जाएगा जो की होता है A प्लस B का whole square A पर 3X है B पर Y है 3X प्लस Y का whole square हो जाएगा यह आपका answer हो जाएगा second question देखो इसका question लिखा गया यहां पर हम formula apply करेंगे A square minus 2AB plus B square equal to A minus B का whole square A पर 4Y square है तो इसको हम लिख सकते है 2Y का whole square और इसको double time आप multiply करोगे तो आपको same मिलेगा 4Y square ठीक है इसके बाद में minus 2 पर 2Y आगया अब हम 2 2 जा 4Y हो चुका multiply करने पर कितने से multiply करेंगे 4Y है तो 1 से multiply करेंगे तो 1 लिखेंगे B पर तो B1 हो जाएगा फिर आगे B का square तो 1 का square यह हो जाएगा जो की होता है A minus B का whole square A पर 2Y है B पर 1 है तो 2Y minus 1 का whole square हो जाएगा second का answer ठीक है तो यह 7 का first है और यह 7 का second अगला question देखो question number 8 और last factorize गुड़न खंड कीजिए X square अपों में 49 minus Y square अपों में 100 ठीक है last question है ध्यान से देखो solution इसका answer number 8 question है आप लिखा गया इससे हम लिख सकते है X square 49 को लिख सकते है 7 into 7 यानि 7 7 जा 49 तो 7 के square लिख सकते है यानि 7 double time है ठीक है इसी परकार Y square उपर लिखा गया 100 को double time है तो हम लिख सकते है 10 का square यहां पर लिखा गया ठीक है अब इसके बाद में देखो दिया answer square square से में यह हो सकता है X upon 7 का whole square minus Y upon 10 का whole square ठीक है तो यह formula बनता है A square minus B square जो क्यों होता है A plus B A minus B तो A plus B A पर आपको X upon 7 मिला B पर Y upon 10 एक बार प्लस के साथ लिखेंगे एक बार minus के साथ यह आपका answer हो जाएगा Question number 1 and 2 are multiple twice questions प्रस्ण संख्या एक एवं दो बहुँ विकल्पिये प्रस्ण है ध्यान से देखना Question number 1 If X plus 2 is factor of the polynomial X square minus K X plus 14 then the value of K is यह दिवहुपद X square minus K X plus 14 का गुड़नखंड X plus 2 है तो K का मान होगा solution देखो ध्यान से answer 1 तो सबसे पहले X plus 2 को बराबर 0 के रखेंगे क्योंकि यह इसका एक गुड़नखंड है ठीक है तो X बराबर plus 2 इधर आएगा 0 की तरफ minus को हो जाएगा तो मतलब X minus 2 आपको मिलेगा अब बहुपद लिख लो जहां पर X है minus 2 रख दो K कमान पता चल जाएगा तो यहां पर लिखा गया X पर minus 2 का square K X पर minus 2 plus 14 बराबर 0 के इसका square करोगे double time multiply तो आएगा plus का 4 यहां पर लिखा गया ठीक है यह minus minus plus 2 के हो जाएगा plus 14 बराबर 0 14 और 4 plus होगा 18 हो जाएगा plus 2 के बराबर 0 तो plus 18 इस तरफ आएगा 0 की तरफ minus हो जाएगा तो K equal to minus 18 आप उन में 2 डिवाइड करो 9 आजाएगा minus 9 जो कि आपका A option है first question में ठीक है अगला question देखो अगला question number 2 root में X plus root में Y दूसरे bracket में root में X minus root में Y बराबर है is equal to 4 option है किसके equal है solution देखो answer to question यहाँ पर लिखा गया यह A plus B के रूप में है यह A minus B के formula होता है A plus B A minus B बराबर होता है A square minus B square के यहाँ पर यह formula apply करेंगे A पर root में X है इसका square करेंगे B पर root में Y है इसका square करेंगे ठीक है तो root में X का square करोगे तो यह double time हो जाएगा बनेगा pair pair में से एक बार X बहार आएगा ठीक है clear है तो यहाँ पर X आ गया इससे solve करोगे तो यह भी same Y का pair बनेगा Y बहार निकलेगा ठीक है Y बहार आ जाएगा तो मतलब X minus Y जो कि आपका B option है यह right हो जाएगा ठीक है question second में अगला देखो अगला question number third if A square plus B square equal to 49 and A minus B equal to 3 then find the value of A cube minus B cube यदि A square plus B square पराबर 4 चार नहीं इसको नंचास करो 49 ठीक है A minus B बराबर 3 है तो A cube minus B cube का मान ग्याद कीजिए ठीक है solution देखो ध्यान से answer third question में given है X square plus Y square equal to 49 X minus Y equal to 3 X cube minus Y cube equal to question mark है ठीक है X minus Y equal to 3 यहाँ पर लिखा गया है English में लिखो squaring on both sides हिंदी में दोनों तरफ work करने पर इधर भी square करो इधर भी square करो ठीक है इधर A minus B का square apply करो formula क्या होता है A square plus B square minus 2AB यहाँ पर apply किया गया A पर X का square B पर Y का square minus 2AB 2XY हो गया इधर भी square करो 3 into 3 9 आ जाएगा ठीक है 3 का square करोगे 3 into 3 कितना आ जाएगा 9 आगे solve करो देखो X square plus Y square question में given है कितना है 49 तो यहाँ पर इसकी value रख दो 49 minus 2XY equal to 9 same तो minus 2XY इधर रहेगा 49 इधर आएगा plus का minus हो जाएगा आगे solve करोगे तो minus 2XY यहाँ पर minus 40 आएगा minus minus cut out हो जाएगा XY equal to 2 यहाँ पर divide में आ जाएगा divide करो 20 आ जाएगा XY की value निकाल लिए 20 आ गया फिर से same यह लिखो ठीक है अब इंगलिस में लिखो cubing on both sides हिंदी में दोना तरफ घन करने पर तो यहाँ पर हमने cube करती है ठीक है इधर X minus Y का whole cube formula apply करो तो वो होता है X cube Y cube minus 3 X Y bracket में X minus Y इधर इसका भी 3 time multiply करना है ठीक है कितना आ जाएगा 27 clear अब X cube minus Y cube रोक लो 3 पर 3 X Y X Y निकाल चुके है कितना है आपका 20 आया है ठीक है 20 रख दिया फिर X minus Y question में given है कितना 3 ठीक है 3 रख देंगे इसकी value रख दो clear है equal to 27 के X cube minus Y cube इसका multiply करो 180 equal to 27 X cube minus Y cube equal to 27 यह minus 180 दर आएगा plus का हो जाएगा plus करोगे तो मिलेगा 207 X cube minus Y cube 207 आपको मिलेगा यही हमको निकालना था ठीक है तो पहले हम square करेंगे उसके बाद में cube करेंगे formula याद रखना हमें X cube minus Y cube की value का पता चल जाएगा यह answer आपका third है ओके कहीं पर doubt होगा बता देना अगला question देखो question number 4 if X equal to 8 minus 3 root में 7 then find double question है ठीक है एक बार plus के साथ solve करना एक बार minus के साथ ठीक है यदि X बराबर 8 minus 3 root साथ है तो ग्याद कीजिए तो ध्यान से देखो यहाँ पर सबसे पहले हम 1 बटे X निकालेंगे ठीक है solution देखो ध्यान से 8 minus 3 root साथ दिया है ठीक है तो सबसे पहले हम 1 बटे X निकालेंगे क्योंकि एक बार X square प्लस 1 बटे X square निकालना है और दूसरी बार minus के साथ है तो 1 बटे X की जरूरत हमें पढ़ेगी ठीक तो पहले 1 बटे X निकालेंगे तो 1 पर 1 X पर हम इसकी value रखेंगे 8 minus 3 root साथ अब नीचे नमबर जो हर है root में है तो हर का पर्मिय करण करेंगे तो गुने के निसान लगा देंगे उपर हम इसी नमबर से multiply करेंगे उपर नीचे दोनो फरक यह है कि अगर minus होगा तो plus के साथ निसान लगा के करेंगे plus होता तो minus के साथ ठीक है तो यहाँ पर minus है तो plus हो जाएगा उपर नीचे यह नमबर लिख देंगे ठीक है एक का multiply करोगे 8 plus 3 root 7 से तो सेम आ जाएगा लिखा गया नीचे ध्यान से देखो 8 8 3 root 7 3 root 7 minus plus यह formula नीचे apply करेंगे ठीक है तो A minus B A plus B बराबर A square minus B square A पर 8 है तो 8 के square हो जाएगा कितना आ जाएगा 64 यहाँ पर डारेक्ट लिखा गया ठीक है उसके बाद में B पर है 3 root 7 इसका square करोगे तो double time लिखोगे यह चीद ध्यान में रखना तो 3 को 3 से करोगे 9 आएगा 7 7 का पेर बन जाएगा 7 बार निकलेगा 9 सत्य 63 आजएगा डारेक्ट यहाँ पर लिखा गया ठीक है अब आगे solve करो उपर की ट्रम सेम लिखो नीचे minus करोगे 1 आएगा 1 का मतलब नहीं है यहाँ पर तो 8 प्लस 3 रूट साथ 1 बाटे x की वैलू आ गई ठीक है अब आपको x और 1 बाटे x का मान पता चल गया है ठीक है न तो सब से पहले हम प्लस के साथ solve करेंगे पहला question solve करेंगे तो x square x पर इसकी वैलू रख दो 8 माइनस 3 रूट साथ के square किया और 1 बाटे x square है तो a बाटे x का मान आपका है कितना 8 प्लस 3 रूट साथ यहाँ पर लिखेंगे इसका square कर देंगे ठीक है वैलू रख देंगे अब आगे देखो ध्यान से इधर हम a माइनस b का whole square लगाएंगे और इधर a प्लस b का whole square मैंने नीचे लिख दिया समझने के लिए a पर 8 के square माइनस 2ab 2 इंटू 8 इंटू 3 रूट सेवन प्लस b square 3 रूट सेवन के square अब यह जो plus है यहाँ पर plus फिर से मैंने लगा दिया है ठीक है अब इस ट्रम में देखो a square 8 के square 2ab प्लस का formula इधर apply होगा माइनस वाला इधर apply होगा ध्यान रखना ठीक है आगे solve करो 8 के square 64 आएगा इसको solve करो 2,8,16,3,4,4,7 इसे solve करोगा double time तो 3 root 7 इंटू 3 root 7 3,3,0,9 पेर में से 7 निकलेगा कितना हैगा 63 तो यहाँ पर 63 लिख दिया गया यह solve हो गया इतना आ गया अब plus पे plus लगा दो इधर भी same 8 के square 64 इसको solve करोगे 48 root 7 इसको solve करोगे तो 63 same आए गयी ठीक है अब ध्यान से देखो यह plus का है 48 root 7 इधर minus का है कट जाएगा 64,63,64,63 4 को आपस में तुमें plus करना है जब करोगे तो आएगा 254 ठीक है फिर्ष्ट का अंसर हो जाएगा अब फिर से अगला देखो इसमें second था चोथे का second भी same है फिर से value आपको पता है x पर x की value एक बट x पर इसकी value निकाल चुकी है फिर से put कर दो direct इधर भी a minus b का whole square apply करोगे इधर a का whole square same apply करोगे इधर a का square लिखा गया उसके बाद में 2 पे 2 a पर 8 b पर 3 root 7 लिखा गया plus b square 3 root 7 के square लिखा गया अब यहां पर minus है तो minus लिख दिया गया ठीक है अब इधर plus वाला formula अपलाई करो इस side तो plus वाला formula अपलाई करोगे a का square 8 का square 2 a b 2 पर 2 a पर 8 b पर 3 root 7 लिखा गया गुने के निसान लगा कर plus b का square 3 root 7 के square इससे solve करोगे 64 इससे solve करोगे 48 root 7 इससे solve करोगे 63 minus लगेगा अब breaker से बाहर minus है अंदर की निसान बदल जाएंगे ध्यान रखना 64 आ गया यहाँ पर भी minus हो जाएगा इसको solve करोगे 48 root 7 यहाँ भी minus आ जाएगा इसको solve करोगे 63 अब कैसे आ रहा है आपको पता होना चीए मैंने ऊपर बता दिया है इसको double time जबाब स्कोर करोगे 339 आ जाएगा 7 का pair बनेगा 7 बाहर निकलेगा आ जाएगा 63 ठीक है अब solve करो फिर से 64 plus का है 64 minus का है कट गया 63 plus का है 63 minus का है 48 root 7 48 root 7 minus में है तो minus minus plus 48 plus 48 करोगे तो 96 मिलेगा root 7 से में से लगा दोगे ठीक है यह आपका अंसर हो जाएगा 4th का भी clear है तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना आपको यह value निकाल लेना 1 बटे x की क्योंकि x दिया है उसके बाद में आप 1st और 2nd question पर direct value पूट करके solution निकाल सकते हो अगला question देखो अगला question number 5 if x plus y plus z equal to 0 then find the value of y plus z का whole square बटे में y z plus x plus z का whole square बटे में x z plus x plus y का whole square बटे में x y ठीक है question most important है ध्यान देना answer देखो last question है answer number 5 ध्यान से देखना यह question में given है x plus y plus z बराबर 0 ठीक है अब ध्यान से देखो अगर हम x plus y इदर रोकेंगे z को 0 की तरफ भेजेंगे ति यह minus z हो जाएगा ठीक है यह पहली condition है ध्यान रखना फिर से y plus z इदर रोक लो x को 0 की तरफ भेजो इदर आएगा यह minus को जाएगा तो y plus z बराबर minus x के होगा ठीक है अगली condition में अगर हम x और z इदर रोक ले y को 0 की तरफ भेजेंगे ति यह minus को हो जाएगा अब इन तीनों की value हम रखेंगे यह चीछ ध्यान में रखना थोड़ा question को easy करने के लिए ऐसा किया गया है ठीक है ध्यान से देखो यह question था question लिख लिया गया ठीक है y plus z अब ध्यान से देखो y plus z किसके equal हो रहा minus x के square है तो हम लिख सकते है minus x के square नीचे y z से में ऐसे लिख दिया फिर से plus लगा दिया इदर x plus z है तो x plus z minus y के equal है तो minus y के square करेंगे नीचे का number x z से में लिख दिया गया फिर से plus है तो plus लगा दिया गया x plus y का whole square तो x plus y बराबरे minus z के तिधर minus z का whole square करेंगे नीचे x y से में लिख दिया समझ गए आगे बढ़ते हैं ध्यान से देखो इसका square करेंगे उपर तो minus x into minus x ये plus का हो जाएगा x square यहाँ पर लिखा गए नीचे का number सेम है सेम इसी प्रकार ये भी y square plus का बटे में x z सेम ये भी z square हो जाएगा x y सेम नीचे का वही रहेगा ठीक है आगे बढ़ो अब हर का LCM निकालो y z common number ठीक है न x y z मिलेगा clear है अब ध्यान से देखो LCM निकालने के बाद अब ध्यान से देखो इसमें से जब LCM में डिवाइड करोगे y z से तो y z कट जाएगा केवल x बचेगा तो जो x बचेगा इसका उपर multiply होना है x का x square से multiply हो जाएगा फिर से सेम देखो प्लस लगा दो इसकी बारी x z से जब डिवाइड करोगे LCM में x z कट जाएगा केवल क्या बचेगा y तो उपर y square है y square का y से multiply हो जाएगा फिर से plus है लगा दिया गया अब आगे इसकी बारी x y से LCM में डिवाइड करोगे x y से तो x y कट जाएगा केवल क्या बचेगा z तो उपर z square है z से multiply हो जाएगा यह चीज़ ध्यान में रखना fraction add आप पढ़े होगे तो आप समझ गए होगे ठीक है अब उपर multiply करोगे यह x की power 1 है तो x cube हो जाएगा plus इदर भी y cube हो जाएगा plus z cube हो जाएगा और बचे में x y z से लिखा जाएगा अब आपको एक चीज़ और समझना है यह formula होता है इसे आप याद कर लेना तो x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z equal to होता है bracket में x plus y plus z और फिर से bracket में x square plus y square plus z square minus z x के इसकी value question में दिया है कितना दिया 0 और अगर हम इसकी value यहाँ पर 0 मान लेंगे और इस ट्रम में जब multiply होगा 0 से यह पूरी ट्रम क्या हो जाएगी 0 तो कहने के मतलब यह ट्रम equal हो जाएगी 0 के जब 0 की equal हो जाएगी तो x cube plus y cube plus z cube इधर हम रोकेंगे minus 3xyz को equal की side भेजेंगे तो यह plus का हो जाएगा तो कहने के मतलब यह हमको यहाँ पर apply करना है कि x cube plus y cube plus z cube बराबर होता है 3xyz के ठीक है तो यहाँ पर यह condition हम लगाएंगे x cube y cube plus z cube equal to 3xyz के तो यहाँ पर हम 3xyz उपर रख सकते हैं और क्यों रखा गया मैंने आपको बताया ठीक है ना यह इसके equal होता है तो xyz से xyz कट हो जाएगा केवल आपको मिलेगा 3 यह आपका answer हो जाएगा ठीक है यह आपका answer number कौन सो हो जाएगा 5 question number 1 and 2 are multiple twice question याने कि प्रस्न संक्या एक और दो बहुवी कल्पी है प्रस्न है 4-4 option है कोई एक right है तो ध्यान से देखो खीक है इसका solution question 1 है in which quadrant does the point A minus 3, 7 lie बिंदू A minus 3, 7 किस चतुर्थांस में इस्तित है तो ध्यान से देखो यह 4 चतुर्थांस होते हैं यह पहला होता है जिसमें दोनों plus plus होता है क्या होता है दोनों plus plus यह दूसरा होता है इसमें minus plus होता है क्या होता है minus plus यह तीसरा होता है बच्चों इसमें दोनों minus minus होता है और यह चोथा होता है इसमें दोनों plus minus होता है ठीक है तो important क्या है यहाँ पर number को देखो 3 के साथ minus है यहाँ पर 7 plus का है मतलब 3 minus में है 7 plus में है ठीक है जाने देखो minus plus अब यह पहचानो किस में है minus plus आपका किस चतुर्थांस में है तो यह second में आ रहा है ठीक है तो first में आपका भी option right हो जाएगा second में समझ गए आगे देखो first में भी second question the abscissa of the point minus 4 minus 3 is बिंदू minus 4 minus 3 में भुज है तो दिहां से देखो इसमें starting का जो number है आपका minus 4 x है minus 3 y है और यहाँ पर कह रहा है कि भुज यानिक एफसिसा तो x की value भुज होती है y की value 40 तो x की value हो जाएगी आपकी भुज यानिकी एफसिसा तो minus 4 आपका answer हो जाएगा इसमें भी आपका b option right होगा ठीक है तो first में भी second में भी b आगे देखो question third in the given figure four points a, b, c and d are sound नीचे दी गई आकरती में चार बिंदू a, b, c और d दरसाए गए हैं ये a है, b है, c है, d है तो question देखो क्या कह रहा है इसमें पहला question कह रहा है उन बिंदूों के नाम बताईए जिनकी कोटी समान है name the points which have the same ordinates कोटी का मतलब मैंने क्या समझाया कोटी होता है y यानि ordinate y होता है और भुज होता है x ठीक है, x सा x होता है तो कोटी की बात करें इसमें ordinate की तो ध्यान से देखो यह starting वाला आपका x होता है उसके बात वाला y तो देखो ध्यान से y वाला यानि दूसरा नंबर किसमें सेम चल रहा है तो ध्यान से देखो इसमें 2 है इसमें भी 2 है यानि a भी सेम है त्याहा लिख देंगे a, b, कॉमा लगा दो उसके बात में ध्यान से देखो a, b, उसके बात में धर भी देखो माइनस टू, माइनस टू y वाला जो ट्रम है यह क्या है, सेम है ठीक है तो यहाँ पर भी हम क्या लिख देंगे यह c है और यह d है ठीक है a, b का सेम निकला और c, d का सेम निकला है ठीक है, यहाँ पर पॉइंट के नाम लिखने a, b, c, d में आगे देखो second question कहे रहा है name the point which have the same axis उन बिंदों के नाम बताएं जिनके भुज समान है भुज का मतलब x यानि starting वाला यह x है और यह y है x देखो starting वाला number same किस में है तो देखो ध्यान से किस में है इसमे minus 2 है starting में और इसमे minus 2 है ठीक है starting में तो यानि b, c हो गया एक answer में लिखो गए b, c, बिंदों हो गया कोमा उसके बाद में और same कौन से चल रहा है starting का यह देखो a, 3 है d पर भी 3 है यह लिख देंगे a, d यह point के नाम दे दिया जो same चल रहा है ऐसे यह आप लिख लो यह first का answer हो जाएगा और यह second का answer हो जाएगा ठीक है first का यह answer है और second का यह answer है समझ गए आगे देखो जहां से question 4 match the following milan के दिये column A, column B जहां से देखो x, y में जहां पर भी number हो ठीक है 0 को छोड़ कर जहां पर भी number हो वही आपका answer होगा वही अक्स होगा तो number कहां पर है y पर है ठीक है तो first की matching आपको y axis से करना यानि कि y axis second देखो यह plus 5 plus का है 3 minus का है तो plus minus plus minus अभी मैंने समझाया तो plus minus कौन से चतुर्थांस में होगा चोथे में इसकी matching यहां करना है ठीक है आगे देखो 7, 0 तो फिर से देखो यह आपका x है और यह y है अभी मैंने क्या समझाया 0 जहां पर होगा उसको आपको नहीं देखना है जहां पर number होगा उसे देखना है तो 7 है number x पर है इसका x से मिलाना है x x पर आंसर निकलेगा ठीक है x x पर तो इसको आप मिलाओगे x x से ठीक है अगला देखो minus 8 है यह minus में है और फिर minus 3 यह भी minus में है दोनों minus में है तो minus minus किस चतुर्थांस में होते है तीसरे में तो इसकी मैचिंग आपको तीसरे चतुर्थांस से करनी है ठीक है यह मैचिंग हो जाएगी समझ गे तो ऐसे आप कर लो यह answer complete हो जाएगा ठीक है अगला question देखते है question 5 है find the value of x and y if x minus 4,7 equal to 5,y यदि x minus 4,7 बराबर 5,y है तो x,y का मान ग्याद किज़े ध्यान से देखो यहाँ पर लिखा है answer देखना ध्यान से x minus 4,7 यह बराबर है 5,y के ठीक है तो simple से question ध्यान से देखो आगे वाला पद आगे वाले नमबर के बराबर कर दो और उसके बाद में जो बच रहा है वो दूसरे नमबर के बराबर हो जाएगा तो यहाँ पर क्या लिखोगे ध्यान से देखो x minus 4 यह बराबर होगा आपका x minus 4 बराबर होगा 5 के तो x बराबर 5 इधर है minus 4 इधर आएगा तो plus का हो जाएगा तो आजाएगा x बराबर 9 x कमान हो गया फिर से देखो ध्यान से अब यहाँ पर फिर से आपको यह दूसरे नमबर के बराबर हो जाएगा यह बराबर 7 हो जाएगा ठीक है यहाँ पर आजाएगा y बराबर 7 तो X का मान आजाएगा No, Y का मान आजाएगा 7 यह आपका answer है ठीक है, क्लियर है बस इतना समझने आपको कि Starting X-4, 5 के बराबर निकलेगा और 7Y के इक्वल निकलेगा तो same XY का answer आजाएगा Question number 1 and 2 are multiple twice questions प्रस्ण संख्या एक एवं दो बहुवी कल्पिये प्रस्ण है Question 1 है What are the coordinates of the origin? मौल बिंदू के निर्दे सांग क्या है? तो बच्चों मौल बिंदू का मतलब जैसे कि यह X-axis है और यह Y-axis है तो दोनों एक दूसरे को जहां पर कट कर रहे हैं ठीक है? यह आपका मौल बिंदू होगा और इसके निर्दे सांग 0,0 होते हैं ठीक है? एक बिंदू जो X-axis पर धनात्मक दिसा में मौल बिंदू से 5 एक एक दूरी पर इस्थित है तो उस बिंदू के निर्दे सांग है तो दिहां से देखो अगर मौल बिंदू से पोजिटिव साइड में है तो यह प्लस का होगा ठीक है न? इस तरफ ख्लियर है? तो X पर 5 बोल रहा है 1, 2, 3, 4, 5 तो X 5 वाई पर 0 रहेगा ठीक है यह आपका अंसर होगा यह X एक्सिस होता है ठीक है? आगे यहाँ पर आपका भी उप्सन राइट हो जाएगा 5,0 अगला नीचे दे गई आकरती पर आधारित प्रस्नों के उत्तर देजिए अंसर दा फॉलोविंग कोस्टन बेश्ट ओन दा गिवन फीगर ध्यान से देखो कोस्टन नमबर वन उस बिंदू का नाम बताईए जिसके भुजवा कोटी बराबर है नेम दा पॉइंट फूज ओडिनेट एंड एपसिसा आर सेम ध्यान से देखो पी पर ठीक है कहाँ पी पर आपको देखना है भुज़ और कोटी का मतलब एक्स और वाई दोनो सेम हां ठीक है तो पी बिंदू पर है यहाँ पर देखो ध्यान से एकस थी एक है वाई भी एक है ठीक है एक एक तो आंसर क्या लिखूगे आप P अगला Name the point lying on X axis Xx पर इस्थित बिंदू का नाम लिखिए Xx ये है आपका ठीक है? तो कौन से बिंदू इस्थित है? ये, Q ठीक है? ये है तो इसका अंसर आपका P है फ्रस्ट का और सेकेंड में लिखोगे Q clear है? आगे ध्यान से देखो कहीं पर कोई डाउट होगा बता देना ठीक है Question 4 Write the mirror image of the given point 2,3 and minus 4, minus 6 with respect to the x-axis x-axis के संबंध में दिये गई बिंदू 2,3 और minus 4, minus 6 का दरपन प्रतविम भी लिखें ध्यान से देखो Answer 2,3 है तो अगर x-axis के संबंध में बात हो रही है तो y वाला number minus का हो जाता है ध्यान रखना बदल जाता है बस ही आपको ध्यान रखना है तो इसका answer हो जाएगा यह आपका x है और यह क्या y है तो x सेम रहेगा 2 ही रहेगा लेकिन y का symbol बदल जाएगा क्या हो जाएगा minus 3 हो जाएगा plus का ठीक है यह इसका answer हो जाएगा second है minus 4, minus 6 तो minus 4 x है तो x में कोई बदलाव नहीं होता सेम रहेगा minus 4, y का symbol बदल जाएगा minus 6 है तो plus 6 हो जाएगा इस परकार ठीक है इसका answer हो जाएगा समझ गे तो इस case में आपको जहाँ रखना है कि अगर x, x के संबंध में बात कर रहा है तो x का number सेम रहेगा y में, y पर जो number होगा उनके निसान बदल जाएगे यह चित ध्यान में रखना थी इसका answer हो जाएगा ठीक है आगे देखो मिलान कीजिए match the following column A, column B minus 3, 5 यह minus का है और 5 plus का है ठीक है तो सबसे पहले यह चित ध्यान में रखना चतुर्थांस होते हैं 4 पहले में दोनों plus होता है और दूसरे में minus plus होता है तीसरे में दोनों minus minus होता है छोथे में plus minus होता है यह चित ध्यान में रखना अब देखो minus 3 plus 5 एक minus का है और दूसरा plus का है तो किस से matching करोगे minus plus second से ठीक है second में आ रहा है clear है यहाँ पर यह चित ध्यान में रखना तो इसकी matching करोगे आप सेकेंड में होगा ठीक है इसके बाद अगला कोशन 2,0 y पर 0 मतलब 2 x पर होगा यह x अक्ष पर होगा यानि एक्सिस पर होगा ठीक है इससे मिलाओगे तीसरा 2,2 दोनों प्लस के हैं तो पहले में ठीक है होगा तो कहां लिखा है पर्थम चेतुर्थांस इससे मिलाओगे अगला दोनों माइनस माइनस आए तो माइनस माइनस किसमें तीसरे में आता है ठीक है माइनस 3 माइनस 6 तो 3 में आएगा यह ठीक है यह इसमें होगा अगला, 4 प्लस का है, 1 माइनस का है, तो, same इससे मिला दोगी, clear है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, यह चीज, कि पहले 14 में दोनों प्लस होते हैं, दूसरे में minus plus तीसरे में minus minus चोथे में plus minus ठीक है आगे देखो अगला question बताईए कि क्या दिएगे कथन सत्या सत्य हैं अपने उत्तर का कारण बताएं इस्टेट वेदर दा गिवन इस्टेटमेंट आर ट्रू और फॉल्स गिवन जस्टिफिकेशन फॉर यूर अंसर ठीक है तो ध्यान से देखो फर्स्ट है कर रहा है बिंदू 3,0 पहले चतुर्थांस में इस्तित है पॉइंट 3,0 लाइंग इन दा फर्स्ट क्वैडरेंट तो ध्यान से देखो फर्स्ट में पहचान क्या होती है दोनों प्लस क्यों होते है लेकिन यहाँ पर 3x है और 0 के y है ठीक है यह x अक्ष पर होगा ठीक है इसका रीजन हो जाएगा और इस्टेटमेंट क्या फॉल्स है ठीक है न यह 4 थांस में नहीं होगा x-axis पर होगा यह चित ध्यान में रखना सेकंड करा है बिंदू 1-1 और 1-1,1 एक ही 4 थांस में इस्थित है तो यह इस्थित नहीं है क्योंकि इनके सेंबल के हैं अलग अलग है एक में प्लस माइनस है इसमें एक प्लस है और दूसरा माइनस है इसमें आगे वाला माइनस है दूसरा प्लस का है तो यह अलग अलग 4 थांस में होंगे ठीक है तो यह बिन्दू की कोटी माइनस एक बटे दो और भूज एक है उसके निर्दे सांक माइनस एक बटे दो और एक है तो यह भी फॉल्स है क्यों मैंने बता रखका है भूज का मतलब एक्स होता है यानि एपसिसा और ओर्डिनेट यानि कोटी का मतलब होता है तो पहले एक्स लिखा जाता है इसका one आगे होना चाहिए और कॉमा माइनस one उपन में टू बाद में होना चाहिए तो यह true होता ठीक है इसका रीजन है क्लियर है इसलिए भी क्या है फॉल्स है ठीक तो अभी तक तीनो फॉल्स हैं आगे देखो Y अक्ष पर X अक्ष से दो इकाई की दूरी पर इस्थित एक बिंदू के निदेशांग 2,0 है A point lying on the Y axis at 2 unit distance from the X axis Its coordinates are 2,0 गलत है करें X अक्ष से दो इकाई दूरी पर है ठीक है तो X अक्ष से दो इकाई की दूरी पर है तो यहाँ पर इसका मतलब Y पर है X आपका 0 होगा Y कितना होगा 2 होगा यह reason है 0,2 होना चीए ठीक है लेकिन यहाँ पर ultra लिख जें 2,0 यह भी कहाई false है आपका ठीक है अगला minus 1 plus 7 is a point lying in the second quadrant बिल्कुल सही यह दूसरे चतुर्थांस में होगा ठीक है क्योंकि दूसरे चतुर्थांस में minus और plus का symbol होता है तो एक आपका minus का है साथ plus का है ठीक है यह इसका reason हो जाएगा और यह आपका true है ठीक है चार-चार option है कोई एक right है तो पहले solve करेंगे फिर पता चलेगा कौन सा right है कौन सा रोंगे ठीक है question number 1 देखो at which of the following point the graph of linear equation 3x plus 2y equal 9 cuts the y axis रेखिक समीकरण 3x plus 2y बराबर 9 का graph y अक्ष को निम्लिखित में से किस बिंदू पर काटता है तो y अक्ष की बात कर रहा है तो x बराबर 0 होगा अगर यहाँ पर बोलता x अक्ष को तो y बराबर 0 होता यह चे ध्यान में रखना है तो यहाँ पर y अक्ष को इसका मतलब x आपको 0 रखना है तो solution देखो ध्यान से first का answer 1 y अक्ष को काटता है हिंदी में लिखोगे इंग्लिस वाले cut the y axis इसलिए x बराबर कितना रखना आपको 0 ठीक है यह ध्यान में रखना है clear है तो equation question में जो दिया है लिख लिया गया 3x प्लस 2y बराबर 9 3 पर 3 x पर आपको 0 रख देना है तो गुणे में 0 लगा दो प्लस 2y बराबर 9 3 को 0 सकरोगे 0 मतलब यह finish है कुछ भी नहीं है तो बचेगा 2y बराबर 9 तो y बराबर 9 बटे में आजाएगा 2 ठीक है और भाग करोगे तो आजाएगा 4.5 ठीक है x पर 0 रखा आपने तो y मिला 4.5 ठीक है तो यहाँ पर c option आपका हो जाएगा 0,4.5 ठीक है option number c first में राइट है अगला देखो जहाँ पर doubt होगा तुरंद बता देना question number first में आपका c option राइट हो गया solution लिख लेना ताकि समझ में आ जाए question 2 देखो how many solutions are there for the equations y equal 5x plus 2 समी करण y बराबर 5x plus 2 के कितने हल है तो ध्यान से देखो यहाँ पर हम x पर y पर कितने भी value रखेंगे इसके मान आते रहेंगे अनेक हो ठीक है तो यहाँ पर हम option लेंगे d infinitely many यानि कि आप अर्मित रूप से अनेक हल होंगे ठीक है यह द्यान में रखना तो first में c option राइट है आपका और second में आपका option number d राइट है अनेको हल होंगे ठीक है अगला देखो question number third question number third है find any three solutions of the equations 2x plus y equal x plus 5 समी करण 2x plus y बराबर x plus 5 के कोई तीन हल ग्यात कीजिए तीन solution निकालने है solution देखो question number third का answer third देखो यह equation question में दिया है साफ साफ लिखा गया 2x इधर लिखा गया है बराबर की side जो x है इसको एक side लाएंगे तो plus का इधर इधर आएगा तो minus का हो जाएगा उसके बाब में बराबर की just बाद 5 बचेगा 5 लिखा गया plus y को 5 की side भेजेंगे तो plus का हो जाएगा minus y ठीक है अब इधर देखो 2x से यह minus 1x है 2x में से 1x घटाएंगे तो 1x बचेगा एक hide होता है लिखा नहीं जाता बराबर 5 minus y से हम लिखा गया अब इस equation पर focus करना ठीक है थोड़ा आसान हो जाए इसलिए ऐसा लिखा गया ठीक है तीन solution निकालना first solution निकालेंगे यहाँ पर हिंदिम लिखना y बराबर 0 रखने पर English medium वाले put y equal to 0 यह equation लिख लो x बराबर 5 minus y तो x बराबर 5 minus y पर 0 रख दो तो 5 में से 0 घुटा होगे 5 यानि एक हल आ गया ठीक है फिर से same equation ए लिखना ध्यान रखना ठीक है अब इसके बाद में तो एक हल हो गया y बराबर 0 रखने पर फिर से y बराबर 1 रखने पर हिंदिम लिखेंगे English में put y equal 1 फिर से equation लिख लो तो 5 माइनस y पर क्या आएगा 1 कितना आजाएगा 4 माइनस होगा तो ये 2 solution होगे ठीक है इसके बाद में फिर से y बराबर 2 रखने पर English medium में लिखेंगे put y equal 2 equation फिर से same लिख लो y पर 2 रख दो minus कर तो 3 आजाएगा ठीक है ना कितना आजाएगा 3 solution होगे 3 बोल रहा है अब ध्यान रखना है आपको कि आप चाहो तो अलग solution भी निकाल सकते हो 0,1,2,3,4,5,6 कोई सभी number रखकर इसका कोई rule नहीं है ठीक है ना अपने coding कोई सभी number put कर सकते हो अब देखो ध्यान से कैसे लिखेंगे चाहो तो यहाँ पर लिख सकते हो 5,0 पहले X का लिखते हैं इधर लिख सकते हो 4,1 यह किधर से अरा जो solution निकला इधर लिख सकते हो 3,2 ठीक है या फिर बोक्स बना लो ऐसे ही आराम से लिख लो यहान से देखो जब Y पर 0 रखा यहाँ पर तो X हम को 5 मिला फिर से जब Y पर 1 रखा तो X हम को कितना मिला? 4 फिर से जब Y पर 2 रखा तो X मिला? 3 ठीक है न इस परकार बोक्स बना कर भी लिख सकते हो ठीक है आपकी मर्जी यह आंसर 3 हो जाएगा समझ गए? आगे देखो कहीं पर कोई डाउट होगा तुरंद बता देना ऐसे लिख लो आंसर नमबर 3 हो जाएगा अगला देखो कोशन 4 अगला कोशन कोशन नमबर 4 कोशन 4 रिप्रेजेंट दा एक्वेशन X प्लस Y इक्वल 5 ग्राफिकली समी करण X प्लस Y बराबर 5 को आलेख यानि की ग्राफ पर निरूपित कीजिए तो हमें कम से कम दो हल निकालने पड़ेंगे उसके बाद सॉल्यूसन इसका बनेगा यानि ग्राफ बनेगा ठीक है सॉल्यूसन देखो आंसर 4 एक्वेशन लिख लिया गया ठीक है उसके बाद में फिर से सेम एक्वेशन लिखो फिर से पुट Y एक्वेशन जीरो हिंदी में Y बराबर 0 रखने पर फिर से एक्वेशन लिखा गया इस बार Y पर 0 रखना Y पर 0 रखना तो X मिल जागा कितना 5 तो इसके दो हल हो ठीक है ना आप 3-4 भी निकाल सकते हो लेकिन कम से कम दो एक बार X पर रखो एक बार Y पर इसली आ जाता है ठीक है तो देखो जब X पर 0 रखा गया X पर 0 रखा तो Y क्या मिला 5 5 आ गया उसके बाद में जब Y पर 0 रखा तो X क्या मिला आपको 5 ठीक है ना इस परकार लिख देना अब हमें graph पर इसे so करना है तो यह graph है ध्यान से देखना ठीक है तो बच्चों यह X axis है और यह है Y axis याने की X axis Y axis ठीक है अब ध्यान से देखो X पर highest number 5 है Y पर भी highest number 5 है तो X पर भी 5 आगे बढ़ना है Y पर 5 आगे बढ़ना है तो यह X पर हो जाएगा 1,2,3,4,5,6 आगे बढ़ सकते हो लेकिन 5 से कम नहीं होना चाहिए Y पर भी सेम 1,2,3,4,5,6 ठीक है 5 तक होना चाहिए अब इसके बाद में X पर 0 है Y पर 5 है तो X पर 0 Y पर 5 कहां पर होगा यह है X पर 0 Y पर 5 यह है ठीक है ना तो पहला पॉइंट यह होगा दूसरा पॉइंट क्या है X पर 5 है Y पर 0 है तो X पर 5 है Y पर 0 कहां पर है ठीक है अब इन दोनों बिंदों से होती हुई एक रेखा आपको खींचना है ठीक है ना यह ऐसे खींच दो और इसका नाम लिख देए एक्वेशन क्या था X प्लस Y पराबर 5 ठीक है यह एक्वेशन यहाँ पर लिखा गया से मैसे ही लिख देना ठीक है और यहाँ पर आपको सो करना है 5,0 और इधर 0,5 ठीक है और ऐसे यह आपको बना लेना है यह आंसर 4 क्लियर हो जाएगा समझ गए ठीक है और यहाँ पर आप लाइन के साथ में एक्वेशन लिख देना X प्लस Y इक्वेशन फाइब ठीक है यह ग्राफ हो जाएगा आंसर 4 का ठीक है यह सोल्यूशन ऐसे दोहल निकाल लो और उसके बाद में ग्राफ ऐसे बना लेना अगला कोशन देखो अगला कोशन 5 कोशन 5 है So that the points A 1,-1 B 2,6 and C 0,-8 lie on the graph of the linear equation 7X-Y equal 8 दर्शाय की बिंदू A 1,-1 B 2,6 और C 0,-8 समी करन 7X-Y बराबर 8 के आलेक यानि graph पर इस्थित है ठीके तो equation ध्यान में रखना इसी equation पर हम तीनों point को बारी-बारी solve कर लेंगे अगर equation में दोनों तरफ left hand side, right hand side equal लाएगा तो यह इस्थित होगा नहीं तो नहीं होगा ठीके solution देखो ध्यान से यह point A है यह B है यह C है ध्यान रखना ठीके और यह equation है ठीके solution देखो answer 5 हिंदिम लिखोगे A बिंदू से English medium वाले from point A answer 5 हिंदिम लिखोगे A बिंदू से English medium वाले from point A अब point A क्या दिया है 1, minus 1 तो starting में यह X हो जाएगा बच्चो यह Y हो जाएगा equation question में given है लिख लो साफ साफ 7 पर 7 X पर into 1 लगा दो minus minus Y की value minus 1 रख दो equal 8 ठीके अब देखो 7 बंज़ा 7 minus minus हो जाएगा plus 1 equal 8 इधर भी 7 plus 1 8 equal 8 मतलब की left hand side equal निकल रहा है right hand side के तो इस्थीते clear हो गया ठीके ना अगला point देखो इसी प्रकार फिर से लिखेंगे B बिन्दू से हिंदी में English medium होले from point B question में दिया है कितना है 2 6 ठीक है तो यह X हो जाएगा यह Y हो जाएगा फिर से equation लिख दो जहांपर X है आपको 2 रखना है 7 into 2 और Y पर 6 आपको रखना है equal to 8 अब उसके बाद में 7 को 2 से multiply करो 14 minus 6 equal 8 14 में से 6 जाएगा 8 equal 8 यानि कि left hand side equal निकल रहा है right hand side के मतलब यह भी बिन्दू स्थित होगा अब इसके बाद में फिर से आगे लिखेंगे C बिन्दू से इंगलिस में from point C 0 minus 8 है यह X हो गया और यह Y हो गया equation फिर से same लिखो चेंज नहीं होगा X पर 0 रखो 7 into 0 minus Y पर minus 8 फिर से minus 8 equal 8 7 को 0 स्कूर 0 minus minus हो जाएगा plus 8 equal 0 यह minus minus हो जाएगा plus 8 equal 0 और 0 में 8 plus होगा 8 होगा equal 8 के इधर भी left hand side equal निकल रहा है right hand side के यानि वायापक्ष दायापक्ष के बराबर है ठीक है तो आगे हिंदी मेडियों में लिखेंगे अता विंदू ABC समी करण 7X minus Y बराबर 8 के आलेक पर इस्थित है ठीक है ना प्रूब हो गया और इंगलिस मेडियों में लिखेंगे hence the point ABC lie on the graph of the equation 7X minus Y equal 8 ठीक है यह answer हो जाएगा समझ गे तो इस प्रकार यहाँ पर एक बार A point से इसको XY मान कर equation पर value रखो same आ जाएगा इसी प्रकार B point से भी यह XY हो जाएगा equation पर value रखो same आएगा दोनों तरफ इसी प्रकार C point से भी XY यह हो जाएगा equation पर value रखो same आ जाएगा और जब same आएगा तभी तीनों पॉइंट समी करण पर इस्थित होंगे अन्य था नहीं होंगे ठीक है इस प्रकार आपको लिखना अपने मेडियम को ध्यान में रखते हुए Q1 and 2 are multiple twice questions प्रस्ण संक्या एक एवं दो बहुविकल पिये प्रस्ण है Q1 is which of the following line parallel to x-axis निम्न लिखित में से कौन सी समी करण रेखा x-axis के समानतर है अगर x-axis के समानतर होगा यानि ये x-axis है और ये y है तो ये ध्यान में रखना x की value 0 होगी y की कोई ने कोई value होगी तो a option में x बराबर दिया है 7 ये नहीं हो सकता b x equal y के ये भी नहीं हो सकता c भी नहीं हो सकता d right हो जाएगा y की value 5 है x की value यहाँ पर 0 होगी ठीक है अब जब आप y की value put करोगे तो उपर कहीं plus 5 यहाँ कहीं मिलेगा x के क्या निकलेगी वो समानतर ठीक है तो first में d option right है अगला question the coefficient of y in the linear equation is रेकिक समी करन ये question है में y का गुडांक है solution देखो answer to question लिखा गया solve करो breaker तोड़ो 5 को 2 से करो 10 y हो जाएगा फिर 5 को 4 से भी करो 20 plus 3 x minus 4 y minus 8 बराबर 0 फिर से solve करो 10 y plus का है minus 4 y solve करोगे 6 y आएगा ठीक है फिर plus 3 x लिखा minus 20 minus 8 तो minus minus plus हो जाएगा minus 28 बराबर 0 अब इसको हम starting में 3 x plus 6 y minus 28 equal to 0 लिख सकते हैं ठीक है अब कह रहा है y का गुडांक तो देखो y पर कौन से नंबर है केवल नंबर से मतलब है plus 6 है plus लिखा नहीं जाता तो आपका अंसर हो जाएगा 6 अगर पूंश्टा question में x का गुडांक तो x के साथ 3 है 3 आंसर होता यह चीछ ध्यान में रखना लेकिन यहाँ पर y की बात क्या है तो y के साथ 6 है नंबर में तो 6 आपका अंसर होगा ठीक है अगला question question number third find the value of k if x equal to 2 y equal to 4 is a solution of the equation 5 x minus 2 y equal to k k का मान ग्याद के जिए यदि x बराबर 2 y बराबर 4 समी करन 5 x minus 2 y बराबर k का हल है solution देखो x पर 2 रखना y पर 4 solution answer number third ऐसा question paper में जरूर आएगा equation निखा गया 5 पर 5 x पर 2 रख देंगे minus 2 पर 2 y पर 4 रख देंगे बराबर k के solve करो 5 को 2 किया 10 minus 2 4 के 8 बराबर k solve करोगे 10 में से 8 जाएगा 2 आएगा k की value निकलेगी 2 ठीक है answer number third हो जाएगा अगला question देखो find any 4 solutions of the equation 2 x plus y equal to 15 sumi करण 2 x plus y बराबर 15 के किनी 4 हलों को ग्यांत कीजिए solution answer number four equation लिखा गया अब आपको अपने coding x पर या फिर y पर बारी बारी 0 1 2 minus 1 minus 2 कोई साभी number डख सकते हो 4 हल नहीं आप अनेको हल निकाल सकते हो आपकी मर्जी है ठीक है तो मैंने सबसे पहले x पर 0 रखा तो English में लिखो put x equal to 0 हिंदी में x बराबर 0 रखने पर equation लिखो x पर 0 रखके solve करोगे y 15 मिलेगा फिर से यहाँ पर लिख दिया x पर 0 रखा तो y मिल गया 15 ठीक है अब दुबारा आप x बराबर 1 रख दो आप अपने कोडिंग कोई सा भी नंबर रख सकते हो ठीक है तो x बराबर एक रखने पर हिंदी में लिखो English में put x equal to 1 equation लिखो same x पर 1 रखके solve करोगे तिया हो जाएगा 2 1 जा 2 15 की तरफ आएगा minus का हो जाएगा तो मिलेगा y 13 x पर रखा 1 तो y मिला 13 फिर से equation लिखो same यहाँ पर अब लिखो x बराबर 2 रखने पर put x equal to 2 equation लिखो x पर 2 रखके solve करोगे तिया हो जाएगा 2 2 जा 4 उधर आएगा minus का हो जाएगा तो 11 मिल जाएगा ठीक है x पर आपने 2 रखा तो y मिला 11 फिर से x equal to 3 रखने पर equation लिखो x पर 3 रखके solve करो यह हो जाएगा 2 3 जा 6 और इधर आएगा 15 की तरफ minus को जाएगा 15 में से 6 minus करोगे 9 मिलेगा तो यह आपके 4 solution हो जाएगे तो इसी प्रकार आप कई हल निकाल सकते हो अपने coding x पर या फिर y पर अलग अलग number plus या minus के साथ रखकर अगला question question number 5 find any 3 points lying on the line x minus 3y equal to 14 रेखा x minus 3y equal to 14 पर इस्थित किनी 3 window को ग्यात कीजिए solution देखो last question है answer number 5 question या पर लिखा गया अब अपने coding फिर से आपको x पर या y पर 1 2 3 0 minus 1 minus 2 minus 1 कोई से भी number put करना है अलग अलग ठीक है अनेको हल हो सकते हैं इसके भी अब इसे हम लिख सकते हैं x minus 3y 14 की तरफ आएगा plus का हो जाएगा equation 1 समझ लो ठीक है अब बार बार आपको इस equation से मतलब होना चाहिए ठीक है तो y बराबर 0 रखेंगे put y equal to 0 ये equation सेम लिखो ठीक है y पर 0 रख दो तो मिल जाएगा x 14 फिर से y बराबर एक रखने पर इधर लिख देना put y equal to 1 ठीक है दोनों मैंने हिंदी में लिख दिया है ऐसे लिख लेना इंग्लिज मेडियम आले तो सेम equation फिर से लिखो y पर आपको 1 रखना है तिया हो जाएगा 17 ठीक है solve करने पर और इधर भी आप लिखते चलना box में सबसे पहले आपने y पर 0 put किया तो x मिला 14 फिर से y पर 1 put किया तो x मिला 17 फिर से y equal to minus 1 रखने पर put value of y equal to minus 1 ठीक है तो equation फिर से से में ही लिखो बदलना नहीं है y पर minus 1 रखके solve करोगे तिया आपको मिलेगा 11 y पर minus 1 रखका x मिला 11 ठीक है तीन हल इसके होगे आगे लिखोगे हिंदी में आता रेखा x minus 3y बराबर 14 पर इस्थित 3 बिंदू यही है 14,0 17,1 11,1 ठीक है इंग्लिज में भी सेम hence the 3 points lying on the line x minus 3y equal to 14 are 14,0 17,1 and 11 minus 1 यह आपका answer number 5 हो जाएगा question number 1 and 2 are multiple choice questions प्रस्न संक्या एक एवं दो बहु विकल्पी है प्रस्न है 4-4 option है कोई एक राइट है तो जहांस देखो question 1 है lines that intersect each other at 90 degree रेखाएं जो एक दूसरे को 90 degree पर काटती है तो वह होती है लंबवत रेखाएं ठीक है प्रेपेंडिकुलर लाइन ठीक है बी ऑप्सान राइट है इसमें आपका question second linear pair of angles forms कोणों का एक रेखी की यूगमू बनाते हैं तो कितने डिगरी का एंगल बनाते हैं पता होगा आपको 180 ठीक है न तो उसे हम बोलते हैं एक सीधी रेखा यानि की ए इस्ट्रेट लाइन ठीक है सी ओप्सान राइट हो जाएगा इसमें समझगे इस प्रकार रेखी की यूगमू होता है तो सीधी रेखा होती है तिसकी वैलू भी 180 होती है रेखा सीधी होती है ठीक है ध्यान रखना समझगे अगला देखो ध्यान से over the question number 3 which of the following pairs are supplementary angles निमन लिखित में से कौन से युग्मू समपूरक कौन हैं तो समपूरक कौन की पहचाने वच्चों 180 value होती है दो समपूरक कौनों के योग की ठीक है तो ध्यान से देखो अगर 140 में 40 प्लस करोगे तो कितना हो जाएगा 180 ठीक है तो कौन-कौन से हैं एक तो यह हो गया क्योंकि इसकी वैल्लू भी 180 निकलेगी और उसके बाद में ये 60, 30, 90 है ये नहीं है ठीक है क्योंकि ये क्यों हो जाएगा पूरक कॉंड क्योंकि पूरक कॉंड की वेलू होती है 90 ये चीद ध्यान में रखना और हमसे संपूरक पूंच रहे हैं उसके बाद में आगे देखो ध्यान से ये नहीं है 170 प्लस 10 जब आप मिलाओगे तो 180 आएगा प्लस करने पर तो मतलब ये भी 180 नहीं कर रहा है तो इसका मतलब ये भी संपूरक कॉंड का युग्म है ठीक है अगला देखो D 55 प्लस 60 इन दोनों को प्लस करोगे तो 115 आएगा जो की संपूरक कौन नहीं है ये भी नहीं है ठीक है तो कोशन में हमसे कह रहा है कि निम लिखित में कौन से योग में संपूरक कौन है तो जिनका योग 180 होगा वही आपके संपूरक कौन याने की सप्लिमेंटरी एंगल्स होंगे ठीक है तो यहाँ पर आपको दो उप्सन चूज करना है ए आपका राइट है और सी राइट है गई आकरती में a plus b plus c plus d बराबर कोशन मांक है इन दा गिवन फीगर a plus b plus c plus d इक्वेल टू कोशन मांक है सोल्यूशन देखो आंसर नंबर 4 आंसर नंबर 4 जहां से देखो इसको हमने l मान लिया रेखा को ठीक है ध्यान रखना हिंदी में लिखो रेखा l पर इंग्लिस में online l c plus d ये दोनों रेखिक युगम यानि की linear pair बना रहे हैं अगर हम c plus d करेंगे तो 180 निकलेगा ठीक है c plus d ध्यान रखना तो लिखेंगे angle c plus angle d बराबर 180 के क्यों equation 1 इसको लिख दो यानि समी करण 1 हिंदी में region लिख दो रेखिक युगम है और इंग्लिस में linear pair तो यहां लिखेंगे और and English में angle a plus angle b angle a plus angle b बराबर 180 के होगा equation 2 हो गया समी करण 2 reason लिख दो रहेखिक क्यों में हिंदी में इंग्लिस में linear pair है ठीक है समझ में आ गई बात अब ध्यान से देखो आगी यहां पर हम लिखेंगे समी करण 1 और समी करण 2 जोड़ने पर इंग्लिस में adding equation 1 and 2 लिख लेना equation 1 यह है equation 2 यह है ठीक है तो इस side वाले part को हम एक तरफ जोड़ लेंगे ठीक है आगे देखो जान से यह total हमको plus ही करना है ठीक है तो जब आप plus करोगे तो आगे पीछे भी इसको हम लिख सकते हैं तो पहले हमने serial wise लिख दिया angle A plus angle B plus angle C plus angle D बराबर 180 plus 180 360 तो angle A plus angle B plus angle C plus angle D बराबर 360 के आएगा यही हमको निकालना था यह आपका answer हो गया ठीक है answer number 4 ठीक है तो ऐसे ही लिख लो कहीं पर कोई doubt होगा तो बता देना अगला question देख लो आप ध्यान से अगला question number 5 देखो मिलान कीजिए match the following ठीक है ना matching करना है ध्यान से देखो column A, column B यहाँ पर lines that don't intersect each रेखा हैं जो एक दूसरे को नहीं काटती अगर दोनों रेखा हैं एक दूसरे को नहीं काटेंगी तो ऐसे सीधी जा सकती हैं या ऐसे जा सकती हैं या फिर ऐसे जा सकती हैं तो यह होती हैं समानतर रेखा यानि की parallel lines तो इसकी matching आपको समानतर रेख से करना हैं दूसरा है two angles whose sum is 90 दो कोंड जिनका योग 90 हो अभी मैंने बताया अगर 90 उनकी value होगी तो पूरक कोंड होंगे कौन से होंगे पूरक कोंड ठीक हैं तो आपको पूरक कोंड यानि complementary angle से matching करना है इसे उसके बाद में अगला है angle whose measure is less than 90 degree कोंड जिसका मान 90 degree से कम हो तो वो होता है acute angle यानि की noon कोंड तो इसको आप matching करोगे noon कोंड से ठीक है तो यह आपका answer हो जाएगा answer number 5 clear है कहीं पर कोई doubt होगा तो बता देना अगला question देखो अगला question number 6 है in the given figure angle COD is a right angle COD यह right angle है नब्वेगा है इसकी value find the value of Y, Y हमको निकालना है दी गई आकिरती में कोंड COD एक सम कोंड है Y का मान ग्यांत कीजिए last question है ध्यान से देखो इसका solution answer number 6 हिंदे में लिखो रेखा AOB पर मैंने यहां पर लिख दिया है AOB ध्यान से देखो ऊपर पूरा रेखी की यूग मुबन रहा है ठीक है तो question में यह आपको पता है 90 दिया है समकोंड है तो इसकी value 90 है और जब भी ऐसे हो ना समझ लेना कि उसकी value 90 है ठीक है ध्यान रखना तो फिर से देखो यहां पर हम 40 प्लस इसकी value कितनी है 90 प्लस y जोड़ेंगे 40 प्लस 90 प्लस y बराबर 180 के क्यों हिंदे में लिखो रेखी की यूगम इंगलिस में linear pair ठीक है अब ध्यान से देखो आगे 40 90 जोड़ो 130 हो जाएगा प्लस y बराबर 180 तो y बराबर 130 प्लस का है इदार आएगा तो minus का हो जाएगा तो y बराबर minus करने पर आपको मिलेगा 50 ठीक है ना 50 डिगरी यह आपका answer हो जाएगा answer number 6 ठीक है question number 1 and 2 are multiple choice questions प्रस्ण संख्या एक एवं दो बहु विकल्पी ये प्रस्ण है question 1 देखो if two lines intersect each other then the pair of vertically opposite angles is ये दो रेखा है प्रतिछेद करती है तो सीरसा भीमुक कोणों का योग होता है इस प्रकार ठीक है दो रेखा है प्रतिछेद करेंगी ये angle इसके equal होगा ये वाला इसके तो यहाँ पर आपका a option right होगा समान यानिकी equal second question the sum of all three angles of a triangle is एक त्रिभुच के तीनों कोणों का योग होता है 180 ठीक है डी option अगला question third fill in the blanks रिक्तिस्थान भरे a the sum of angles on a straight line is एक सीधी रेखा पर बने कोणों का योग होता है तो सीधी रेखा पर कोई सभी अंगल बनेगा 180 का होता है ठीक है अगला if two lines are perpendicular to each other the angles formed are जिदे दो रेखाएं एक दूसरे पर लंबवत हों तो बनने वाले कोण्ड डेस होते हैं अगर इस प्रकार से लंबवत होंगी तो 90 डिग्री बनेगा दोनों तरब ठीक है clear है तो यहाँ पर आपको 90 फिल करना है अगला एक त्रियक रेखा के एक ही तरफ और समानांतर रेखाओं के अंदर बनने वाले कोणों को डेस कहा जाता है the angles formed on the same side of a transversal and inside the parallel lines are cold ध्यान से देखो इस परकार से यह मालो parallel है यानि समानतर है और यह त्रियक रेखा है तो एक तरफ यह जो एंगल बनेगा इसे क्या बोलेंगे इसे बोलते हैं interior angle ठीक है तो इसमें आप लिखोगे इंग्लिस में इंटेरियर एंगल ठीक है इंटेरियर एंगल और हिंदी में आंतरिक कोण ठीक है और इन दोनों का प्लस 180 होता है यह चिद्ध्यान में रखना सप्लिमेंटरी एंगल भी कहलाते हैं अगला यह दिद्धो कोण पूरक है तो उनका योग डेस होता है इफ टू एंगल्स आर कॉम्प्लिमेंटरी देर सम इस 90 होता है ठीक है क्लियर है सप्लिमेंटरी 180 होगा कॉम्प्लिमेंटरी 90 डिगरी का होगा आगे आजाओ पॉस्टन फोर इफ ए पेयर ओफ वर्टिकली अपोजिट एंगल्स इस 3x-10 एंड 2x-30 फाइंड दा वेल्यू ओफ एंड इच एंगल्स यह दिद्धी सीरसा भीमुक कोणों का एक युग्म 3x-10 और 2x-30 है तो x और प्रते कोण कामान ग्याद कीजिए solution देखो answer 4 थ्यान से देखो इस प्रकार यह एंगल है सीरसा भीमुक बन रहा तो यह इसके एक्वल होगा थ्यान लिखा गया है x को x की side लाओ number को number की तरह भेजो निसान बतल जाएगा यह minus 2x यह plus 10 हो जाएगा दिया जाएगा x minus करने पर 3x में से 2x minus होगा 1x 1 लिखा नहीं जाता यह जाएगा 40 खीक है बटी answer नहीं अध्यान रखना फिर कर रहा है x कमान निकालना यह तो x कमान होगा फिर दोनों का 3x minus 10 ठीक है तो 3x की value रख दो कितना 40 minus 10 यह आ जाएगा 120 minus 10 110 आ गया ठीक है अब इसका भी निकालन लो मान इधर देख लो यह 2x plus 30 यह 2x की value कितना रखोगे 40 plus 30 तो यह कितना हो जाएगा 110 दोनों एककोल निकलेंगे ठीक है इसका multiply करोगे 80 आएगा 30 plus करो 110 आएगा ठीक है तो आगे आपको यह भी लिखना ध्यान रखना ठीक है यह लिखने के बाद में यह भी लिख देना क्लियर है आंसर 4 हो जाएगा अगला कोशन देखो कोशन 5 इंदा गिवन फिगर AB and CD are parallel lines intersected by a transversal PQ at L and M respectively if angle CMQ equal to 60 then find all other angles दिये गे चित्र में AB और CD समानतर रेखाए हैं जो एक त्रियक रेखा PQ द्वारा कमसा L और M पर प्रप्रटेशेद करती हैं यदि एंगल CMQ बराबर 60 है तो अन्य सभी कोण ग्याद कीजिए यह डाइग्राम है यहाँ पर हमको ध्यान रखना है यह भी निकालना यह भी यह भी यह भी यह भी यह भी सारे एंगल निकाल लें ठीक है एक पता है बागी तीन इधर चार इधर एंगल निकाल लें सोलिशन तो 60 प्लस एंगल M इसको मान लेते हैं 180 के होगा लेनियर पेयर इंगलिस में हिंदे में लिखो रहके क्यूग मूँ ठीक है तो M साथ हीजर माइनस को जाएगा 120 मिल गया M का पता चल गया फिर से देखो M इक्वल होगा L के क्यों Z जैसी आकृती है ठीक है तो M इक्वल L 120 रीजन लिखो एक आंतर कोण है अल्टरनेट एंगल ये भी 120 आ जाएगा ठीक है एक दो तीन तीन एंगल का पता चल गया फिर से देखो ध्यान से आगे एंगल 1 एक्वल 60 होगा ये इसके एक्वल होगा क्यों होगा ध्यान से देखो ये सिरसा अभी मुख कोण है तो लिख देंगे एंगल 2 भी आ गया वर्टिकलिए पोजिट एंगल सिरसा भी मुख कोण ठीक है reason लिख दो, आगे देखो ध्यान से ये z जैसी आकिरती है तो angle 1, angle 3 के equal होगा यहाँ पर लिख दिया गया, एक आंतर कोड़ है alternate angle, ये भी 60 हो जाएगा जब ये 60 आया है तो फिर से देखो ध्यान से, angle 3 equal 5 होगा क्यों, यहाँ पर देखो ध्यान से से भी 60 होगा, थ्री आ चुका है clear है, थ्री उपर आप निकाल चुके हो अगला देखो, 7 angle L, equal to angle 4 के ठीक है, यहाँ पर देखो, angle L ये equal लोगा, 4 के क्यों से भी 60 होगा, यहाँ पर लिख दो यहाँ पर लिख दो, यह भी 120 आ जाएगा और यहाँ पर से भी मोगोंड हिंदी में, इंगलिस में वी बनाओ, वर्टिक लिए पोजिट एंगल, ठीक है न वी, ओ, ए clear है, तो सारे एंगल आ जाएंगे 8 एंगल निकालने थे, एक यहाँ पर हमको पता था, यह answer आपका 5 हो जाएगा clear है, question number 1 and 2 are multiple choice questions, प्रस्न संख्या, एक एवं दो बहुत विकल भी है, प्रस्न यानि कि चार-चार ओप्शन है कोई एक राइट है, तो ध्यान से देखो question number 1, question 1 है, in and isosilis triangle ABC two equal sides are AB and BC, if angle A equal to 60 degree, then value of angle C is, एक sum बाहुत रभुज ABC में दो बराबर भुजाएं, AB और BC है, यदि angle A बराबर 60 है, तो angle C का मान होगा अब ध्यान से देखो यहाँ पर answer 1 में मान लोगे, हमारा triangle ABC है, ठीक है, A B C है AB, BC AB, BC बराबर भुजाएं है ठीक है, AB BC बराबर भुजाएं है वैसे भी, sum बाहुत रभुज की सारी भुजाएं क्या होती है बराबर होती है, यह अपने दिमाग में रखना और परते कौंड 60 का होता है, तो angle A 60 दिया है, तो angle C हमसे पूंच रहा है, तो angle C भी आपका 60 होगा, ठीक है, क्योंकि बराबर भुजाओं के सम्मुक, कौंड बराबर होते हैं, और वैसे भी दूसरे तरीके से, एक sum बाहुत रभुज यानि की, आई सोशिलिस triangle में परते कौंड 60 डिगरी का होता है, यह दिमाग में रख लेना, तो फर्स्ट कोश्चन में आपका option number A right है सेकेंड कोश्चन देखो पराएकि इन S, S, S congrency rule S represents S, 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 सरवांग सम्मता नियम में S दर्स आता है तो S का मतलब होता है बच्चों side का मतलब होता है भुजा ठीक है, तो यहाँ पर आपका B option right होगा ठीक है, B option आगे देखो अगला question third इन्दा figure given below triangle A, B, C and triangle D, E, F are congruent by which congrency rule नीचे दी गई आखिलतियों में तर्भुज A, B, C और तर्भुज D, E, F किस सरवांग सम्मता नियम से सरवांग सम्म है तो ध्यान से देखो इसका solution answer third यह triangle है मैंने समझने के लिए बगल में बना दिया ध्यान से देखो हिंदे मिलको तर्भुज A, B, C A, B, C और तर्भुज D, E, F में इंगलिस में in triangle A, B, C and D, E, F ध्यान से देखो यह side B, C single symbol के साथ यह इसके एकपल दिखाया गया है मतलब कि B, C बराबर है E, F के यहाँ पर लिखा गया है B, C, बराबर E, F हिंदे में दिया है इंगलिस में given किसी परकार यह side देखो यह double symbol के साथ है इसके एकपल दिखाया गया है मतलब A, B, बराबर D, E के यहाँ पर लिखा गया है A, B, बराबर D, E हिंदे में लिखो दिया है इंगलिस में given यह angle इसके एकपल दिखाया गया double symbol के साथ में angle B, बराबर angle E के यहाँ पर लिखा गया हिंदे में लिखो दिया इंगलिस में given ठीक है इसलिए triangle ABC यह पूरा कॉंकुरेंट यानि के सरबांग से हम होगा triangle D, E, F, K क्यों हो ध्यान से देखो यह side equal हो रही है यह angle equal हो रहा है side angle side side angle side rule से ठीक है न इसका मतलब इंदे में लिखो SAS यानि की भुजा कॉंड भुजा सरबांग समता नियम से इंगलिस में by SAS congruency rule ठीक है तो पूंच रहा था किस rule से सरबांग समय तो आपका answer हो जाएगा complete ऐसे ही लिख लो ठीक है अगला question देखो ध्यान से कहीं पर कोई doubt होगा तो बता देना अगला question number four मिलान कीजिए match the following SAS इसका मतलब side angle side मतलब भुजा कॉंड भुजा ध्यान से पहचानो भुजा कॉंड भुजा कहां पर है ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हो यहां से देखो पहले side angle side तो देखो side है फिर angle है फिर side है मतलब side angle side यह दोनों के आपस में सरबांग समय तो इसकी matching आपको इस से करना है ठीक है अगले RHS rule से मतलब right angle होना चाहिए एक समकोंड और करड सेम होना चाहिए hypotenuse इसका मतलब side सेम होना चाहिए तो यह condition है यहां पर ठीक है इसकी matching इस से करना है दोनों में एक right angle है समकोंड है एक side equal हो रही है फिर से करड equal हो रहा यह करड है ठीक है तो इसकी matching आप first option से करोगे अगला angle side angle मतलब की पहले angle फिर side फिर angle दिये है ठीक है angle है फिर side आई बीच में फिर angle है angle side angle इस rule से दोनों आपस में क्या है सरवांग सम है ठीक है ध्यान रखना यानि की कौन भुजा कौन सम कौन करड भुजा और इसका मतलब भुजा कौन भुजा ठीक है ऐसे matching कर लो यह answer number 4 हो जाएगा अगला देखो ध्यान से question number 5 in quadrilateral a,b,c,d,ac equal to a,d and a,b bisex angle a so that triangle a,b,c congruent triangle a,b,d what can you say about b,c,and,b,d चत्रभुज,ab,c,d में a,c,b,d,d है और a,b angle a को समझभाजित करता है दर्साइए की त्रभुज,ab,c सरबांक समय त्रभुज,ab,d के आप b,c,or,b,d के बारे में क्या कह सकते हैं b,d,or,b,c, के बारे में इसके बारे में लास्ट नियुको बताना है solution देखो ध्यान से last question है important question है ध्यान से देखो तो diagram इधर बना दिया है समझने के लिए हिंदे में लिको त्रभुज,ab,c a,b,c और त्रभुज,ab,d में ab,d में ठीक है ध्यान से देखो यह side इसके एक पल दिखाई गई है मतलब यह ac और यह क्या है ad तो लिखेंगे ac बराबर ad हिंदे में दिया है इंग्लिस में given ठीक है फिर से ध्यान से देखो यह जो triangle one मान लो यह triangle two है दोनों में ab side क्या है common है यह side दोनों में add हो रहे है तभी तुर्भूत complete हो रहे है तो लिख सकते है ab बराबर ab यानि ab बराबर ab उभेनिस्ट हिंदे में इंग्लिस में common है ठीक है आगे देखो यह angle इसके एक पल दिखाया गया है तो इसका नाम क्या है b, a, c यह वाला होगा चाहो तो c, a, b भी लिख सकते हो और दूसरे का नाम है जहां से देखो नीचे की तरफ b, a, d ठीक है तिहां लिखेंगे angle b, a, c उपर वाला b, a, c बराबर होगा angle b, a, d नीचे वाले के हिंदे में लिखो दिया है इंग्लिस में given ठीक है इसलिए triangle a, b, c a, b, c congruent यानि सरवांग सम्होगा triangle a, b, d, k a, b, d, k किस rule से side angle side कैसे देखो जहां से यह side common है तो दोनों में equal हुई यह side भी equal हुई है बीच में angle आ रहा है side angle side rule से ठीक है लाश्ट में कहरा है कि b, c और b, d, के बारे में क्या कहोगे तो हम यही लिख सकते हैं आता हिंदे में एंग्लिस में so b, c equal to b, d होगा क्यों c, p, c, t, rules है ठीक है तो यह आप cancer number 5 हो जाएगा condition जरूर लिख जागर कि किस कारण किस region से आपने उसको किस के equal किया ठीक है यह ची ध्यान में रखो बांकी उपर नीटे भी आप कुछ भी दिखा सकते हो इन तीनों में से जरूर नहीं कि आप लाइन से लिख हो ठीक है बांकी लाश्ट में यह होना चाहिए ठीक है जो हमारा प्रूब हो गया प्रस्ण संक्या एक एवं दो बहु विकल्पिये प्रस्ण है यानि कोशन नमबर वन और टू आर मल्टिपल च्वाइस कोशन कोशन वन है विच इस दा लोंगेस्ट कोर्ड ओफ दा सरकल वृत की सबसे बड़ी जीवा कौन सी होती है तो बृत्ट की सबसे बड़ी जीवा व्यास होती है जो केंदर से होते हुए जाती है ठीक है तो फर्स्ट में आपका ए उप्सन डाइट है व्यास यानि की डायमीटर ठीक है सेकंड कोशन है एक चक्रिये चतुरभुच के सम्मुख कौनों के हर एक युगमों का योग होता है दा सम ओफ इच पेयर ओफ अपोजिट एंगल्स ओफ ए साइकलिक क्वैड्री लेटरल इज 180 होता है 180 ठीक है इसमें D ओप्सन डाइट है तो फर्स्ट में A ओप्सन सेकेंड में D ओप्सन राइट है क्लियर है आगे आजो कौसर नमबर थर्ड कौसर ने सिद्ध की जिए की वृत्त की समान जीवाए केंद्र पर समान कौन बनाती है प्रूब देट इक्वल कोड्स ओफ ए सर्कल सब्टेंड इक्वल एंगल्स इट दा सेंटर यह आपके चेप्टर की थेओरम है यानि के प्रिमे है मोश्ट इंपोर्टेंट है ध्यान से देखो ताकि समझ में आजए ओके आंसर नमबर थर्ड सबसे पहले आप हिंदी में देख लो उसके बाद में इंगलिस में अला गल्स आंसर है ठीक है ध्यान से देखो पहले हिंदी में यह डाइग्राम बना लो लिखो दिया है O केंदर वाला एक बृत O केंदर वाला एक बृत जिसकी जिवाएं बराबर हैं जिवा कौन सी है A, B और C, D यह आपस में बराबर है इसलिए A, B बराबर C, D सिद्ध करना है कि केंदर पर जो कौन बन रहा है वो बराबर होगा कौन सा A, O, B इकवल होगा इस साइड वाले के D, O, C के यहाँ पर यह लिखा गया है प्रमार अब ध्यान से देखो तरभूज A, O, B A, O, B और तरभूज D, O, C में इन दोनों तरभूज में ध्यान से देखो A, O यह इकवल है O, D के क्यों तरज्जाएं हैं किसी प्रकार O, B, इकवल है O, C के क्यों तरज्जाएं हैं लिखा गया और A, B बराबर दिया है C, D के जीवाएं है और ब्रेकट में लिख दो दिया है ठीक है तो इसलिए दोनों तरभूज A, O, B सरभांगसम होंगे तरभूज D, O, C के यह सरभांगसम का सिंबल है किस रूल से साइड, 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 साइड नियम से लिख लो ब्रेकट में मतलब भुजा भुजा, भुजा नियम से यह साइड इसके एकोल है यह वाली इसके यह वाली इसके ठीक है और जब तरभूज सरभांगसम है तो लिखोगे अता एंगल A, O, B यह वाला एकोलोगा D, O, C के ठीक है भागे ठीक है हिंद इंप्रूब हो गया ठीक है आगे देखो इंगलिस में से यह तो कोस्टन ही है आपका यह मतलिखना आंसर यहां से स्टार्ट करना ठीक है गिवेन ए सर्कल विद सेंटर ओ सेम डाइग्राम आप बना लेना A, B, A, B, C, D इसके ठीक है प्रूफ इन ट्राइंगल A, O, B A, O, B और डी, O, C डी, O, C में देखो ध्यांसे A, O, इक्वल O, D के रेडियस है इसी प्रकार ध्यांसे देखो A, B, C, D इक्वल होगा कोस्टन में गिवेन है वैसे भी कोड से ठीक है अब O, C O, B के इक्वल होगा क्या है रेडियस है ठीक है तो फिर दोनों ट्राइंगल आपस में क्या होंगे कॉंगुरेंट होंगे यहांपर लिखा गया किस रूल से S, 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 S रूल से साइड, साइड, साइड साइड से Therefore एंगल A, O, B यह वाला इक्वल निकलेगा किसके एंगल D, O, C के C, P, C, T, रूल से लिख दो Hence, Proved हो चुका है ठीक है ठीक है और C, P, C, T, रूल का मतलब मैंने उपर समझा दिया ओके तो ऐसे ही पूरा इंगलिस में आंसर लिख लो ठीक है आंसर थर्ड कंप्लीट अगले कोस्टन पर आज़ो यह इंगलिस में आंसर हो गया और यह हिंदी में थर्ड का ठीक है आगे देखो आगे कोस्टन नमबर 4 पर आज़ो कोस्टन है दा प्रिपेंडिकुलर फ्रोम दा सेंटर ओफ ए सर्कल टू ए कॉल्ड बाइसेक्ट्स दा कॉल्ड एक बृत्त के केंदर से एक जीवा पर खीचा गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है यह भी थेवरम यानिकी प्रिमे है ठीक है ध्यान से देखना most important है solution देखो answer number 4 सबसे पहले हिंदिम देख लो उसके बाद में इंग्लिस में अलग अलग लिखा है ठीक है तो हिंदिम देखो सबसे पहले answer 4 diagram ऐसे ही बना लो हिंदिम लिखो दिया है O केंदरवाला एक बृत जीवा AB है AB जीवा है और OM यह इस पहें लंब है ठीक है सिद्ध करना है जब यह लंब है तो सिद्ध ही करना है कि AM इक्वल होगा BM के ठीक है क्योंकि एक लंब एक रेखा को सम्दिभाजित कर रहा है यह question में कह रहा है तो प्रमाड तरभूज O AM में O M A यह वाला 90 होगा क्योंकि यह इस पहें क्या है प्रिपेंडिकुलर है तो इधर वाला भी 90 होगा 90 का होगा तो O M A इक्वल होगा OM B के जो की बराबर होगा 90 के ठीक है ध्यान रखना ध्यान से देखो O A O B तरिज्जाएं है OM OM दोनों तरिभूज में उभे निष्ट है इसमें भी आ रहा है इसमें भी आ रहा है ठीक है कोमन है इसलिए तरिभूज O A M यह सरवांग सम होगा O B M के किस रूल से R H S नियम से ठीक है ध्यान रखना जब यह सरवांग सम हो गया तो लिखोगे इसलिए जो प्रॉब करना है A M इक्वल होगा B M के C P C T रूल से C P C T रूल है क्या मैंने समझा दिया ठीक है इन दिम लिख दो इति सिद्धम इस प्रकार सिद्ध क्या इंग्लिस में आ जाओ ठीक है इसमें इसे करना आपको डाइग्राम बना लेना यहां पर लिखोगे गिवेन अंसर यहां से ठीक है गिवेन ए सरकल विज सेंटर एट ओ ठीक है A B जे कोर्ड सच देट O M प्रिपेंडिकुलर है किस पर A B पर यहां पर लिखा गए यह परिपेंडिकुलर का सेंबल है ठीक है टू प्रूफ O M बाइसेक्ट कोर्ड A B O M A B को बाइसेक्ट कर रहा है तो क्या हो जाएगा A M इक्वेल B M निकलेगा ठीक है न और A M को प्रूफ करना है अब लिखो प्रूफ इन ट्राइंगल O A M O A M और O B M यहां पर लिखा गया ध्यांसे देखो O M A O M B यह दोनों कितने कोंगे 90 कोंगे यहां पर लिखा गया ठीक है न O M A इक्वेल टू O M B 90 के होगा अब उसके बाद में O A O B इक्वेल होगा रेडियस है और O M O M दोनों में कोंगरेंट हो जाएंगे और जब कोंगरेंट हो जाएंगे तो A M इक्वेल निकलेगा B M के C P C T रूल से लास्ट में लिखोगा हैंस प्रूवड ठीक है यह चित ध्यान में रखना तो इंग्लिस में अंसर हो जाएगा अगला कोशन देखो अगला कोशन नमबर 5 है इंदा गिबन फिगर एंगल D A B D A B यह वाला 60 दिया है एंड एंगल A B D A B D यह वाला दिया है 50 डिक्री फाइंड एंगल A C B यह हमको निकलना है ठीक है दी गई आकिरती में कौण D A B 60 है और कौण A B D 50 है एंगल यहनी कौण A C B निकलना है यह वाला हमको निकलना है solution देखो ध्यान से important question है last question है answer number 5 ध्यान से देखो इंग्लिस वाले लिखेंगे in triangle A B D हिंदी वाले लिखेंगे त्रभूज A B D में त्रभूज ऐसे बना दिया करो ठीक है ना A B D में ध्यान से देखो A B D में इस त्रभूज में त्रभूज के तीनों कोनों के योग होता है 180 तो मतलब angle A प्लस angle B प्लस angle D करेंगे तो 180 के होगा ठीक है ना ध्यान रखना बराबर 180 angle D बराबर 110 इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा माइनस करोगे तो angle D मिलेगा आपको 70 अब ध्यान से देखो यह आपका आगया 70 D आगया है 70 D इक्वल होगा C के तो यहाँ लिखो angle D इक्वल होगा angle C के angle C का पूरा नाम क्या है angle A, C, B जो हमको निकालना है ठीक है तो यह भी 70 के ही इक्वल होगा reason लिख दो एक ही बृत्यखंड के code हिंदी में English में angles of the same segment last work sheet में मैंने आपको यह rule समझाया था ठीक है तो हमको निकालना था angle A, C, B यह तो यह आजाएगे कितना 70 degree यह चित ध्यान में रखना rule के coding डिखलो इसीक साथ यह answer complete हो जाएगा कहीं पर कोई doubt है तो comment कर सकते हो question number one and two are multiple choice questions प्रस्न संक्या एक और दो बहुविकल प्रस्न है 4-4 option है कोई एक right है question देखो question first है two right circular cones of equal curved surface areas है slant heights in the ratio of three ratio five the ratio of their radii is समान प्रिष्ट शेत्फल वाले दो लंब बृत्य संक्यों की तिरची हुचाई मतलब त्रियक हुचाई तीन अनुपात पांच के अनुपात में है उनकी त्रिजाओं का अनुपात होगा मतलब L पता है त्रियक हुचाई L दिया है ठीक है न इसका अनुपात तो हम मानेंगे कि L1 and L2 दो है 3 है तो इसको मान लेंगे 3X 5X 5X ठीक है ratio को हम ऐसा A to Z में हम convert कर लेते हैं ठीक है solution देखो दिया है आंसर फर्स्ट हिंदी में माना इंग्लिस में let L1 यानि 3 है कुचाई slant height 3X L2 5 क्योंकि 3 ratio 5 दिया है तो 3X 5X मान लेंगे ठीक है दोनों संकों का प्रिष्टेश हैत्वल equal है यानि वराबर एक question में बोला गया है तो हम लिखेंगे पहले संकों का प्रिष्टेश हैत्वल बराबर होगा दूसरे के इंग्लिस में CSC of first कौन equal to CSC of second कौन के formula apply करो pi R L होता है लेकिन दो है तो pi R1 L1 करेंगे इधर pi R2 L2 करेंगे ठीक है pi spike कट जाएगा R1 into L1 आपका 3X से रख दो इधर भी R2 बचा into L2 5X रख दो ठीक है ध्यान से देखो R1 इधर लिख दिया गया R2 इधर आएगा बटे में हो जाएगा इधर बचेगा 5X लिखा गया 3X उदर जाएगा बटे में हो जाएगा ठीक है अब ध्यान से देखो X से X कट जाएगा R1 आपको 5 मिला R2 3 मिला ठीक है तो मतलब R1 रेशियो R2 मिलेगा 5 रेशियो 3 जो की C ओप्षन है आपके कोशन में ठीक है फर्स्ट में C ओप्षन राइट है आगे देखो तो फर्स्ट में C ओप्षन राइट है सेकेंड कोशन देखो The surface area सेकेंड गिवेन इंगलिस में हिंदी में दिया है R यानि 34 cm सरफेस area of sphere गोले का प्रिश्टे सेकेंड फर्स्ट फर्मुलों तर चार पाई R2 वैलू रखो चार पे चार पाई कमान 22 बटे साथ R पर 14 डबल टाइम 14 गुने 14 कट करो 7 एकम 7 साथ दुना 14 बचा क्या 4, 22, 2, 14 आपस में इनका मल्टिप्लाइ करो कितना मिलेगा 2464 cm2 यह आपका क्या है आंसर है जो की C option right है ठीक है इसमें भी clear है R पर वैलू रखना फोर्मुला पता होना चाहिए जो आएगा solve करने पर वही आपका आंसर होगा अगला question तो second में भी आपका C option right है अगला question third A joker's cap is in the form of a right circular cone of base radius 7 cm and height 24 cm find the area of the seat required to make 10 such caps एक joker की टोपी एक लंब बृत्य संकू के आकार की है जिसका आधार की तरज्जा साथ है और उंचाई 24 cm है ऐसी 10 टोपीया बनाने के लिए आवसेक seat का शेत्फल ग्याद कीजिए तो यहाँ पर आपको R पता है साथ और H पता है कितना 24 हमको निकालना पड़ेगा प्रिष्टेर शेत्फल जितना आएगा उसको हम 10 से मल्टिप्लाइ करेंगे आंसर मिल जाएगा ठीक है solution देखो answer third given English में हिंदी में दिया है R पता है H पता है ठीक है L निकालेंगे क्योंकि हम प्रिष्टेर शेत्फल जो निकालेंगे उसका फॉर्मुला होता है पाई R L पाई R का पता है L का पता नहीं है तो पहले हम L निकालेंगे L का फॉर्मुलाइपलाई करो R रूट में R स्क्वाइर प्लस H स्क्वाइर आर पर 7 के स्क्वाइर H पर 24 के स्क्वाइर करो 7 के स्क्वाइर are 49 आएगा 24 के 526 तर आएगा ठीक है प्लस करो दोनों को 625 और इसमें से 25 निकलेगा जो की वर्ग मूले 25 का ठीक है तो L आपको पता चल गया कितना गया 25 समझ गये अब इसके बाद में हम सबसे पहले एक संकु का प्रिष्टे शेदफल एक टोपी ऐसे हैं तो अगर हम एक का निकाल लें यहाँ पर आप यह भी लिख सकते हो एक संकु का टोपी का प्रिष्टे शेदफल भी लिख सकते हो ठीक है ना इंगलिस में सियसे ओफ वन कौन पाई आर एल फोर्मले अपलाई करो पाई पर पाई आर पर आर साथ है एल निकाल चुके हो पचीस साथ से साथ कट हो जाएगा बाईस पचीस का मल्टिप्लाई करो पाउस सो पचास सेंटीमीटर स्कुएर आएगा ठीक है अब एक का हमने निकाल लिया अब कहा रहा है ऐसी दस टोपी बनाने के लिए सीट का शेदफल लिखोगे दस टोपी बनाने के लिए शेदफल हिंदी में इंगलिस में एरिया टू मेक टेन कैप्स पांस सो पचास को दस से क्या करोगे मल्टिप्लाई पाँच हजार पांस सो सेंटीमीटर स्कुएर आंसर आजाएगा यह आपका अंसर है पहले एक का निकाल लो एक के लिए एल का पता होना चाहिए एल पता नहीं है पहले एल निकालेंगे उसके बाद में एक संकू का प्रिशेट शेट फल फिर उसको दस से मल्टिप्लाई कर दो तो दस का पता चल जाएगा ठीक है तो ये question number third का answer हो गया अगला question देखो कहीं पर कोई doubt होगा बता देना अगला question number four match the following Milan कीजिए ठीक है जहांसे देखो first earth goal आए यानि hemisphere ठीक है इससे matching होगी second संकू बन रहा है क्या बन रहा है संकू तो इसकी matching आप कौन से करोगे ये क्या है गोला बन रहा है ठीक है ना तो इसकी matching आप किसे करोगे first से गोला यानि इस फेयर से ठीक है answer four complete है अगला question five a capsule of medicine is in the shape of a sphere of diameter 3.5 mm how much medicine in mm cube is needed to fill this capsule दवा का एक capsule 3.5 mm व्यास वाले गोले के आकार का है इस capsule को भरने के लिए कितनी दबा mm cube में की आउशक्ता है तो हमको कुल मिला के आयतन निकालना है जो आएगा answer वही आपका हो जाएगा answer ठीक है solution देखो आर यहाँ पर आपको sorry आर नहीं पता है डी पता है व्यास ठीक है डी आपको पता 3.5 mm solution देखो last question है answer 5 दिया है यानि की given व्यास यानि की दी 3.5 तो आर निकालने गे तरज्या डी बटे 2 डी बाई 2 यानि की व्यास बटे में दो formula होता है डी का मतलब व्यास है ठीक है तो 3.5 बटे में दो भाग करोगी आ जाएगा 1.75 mm आर पता चल गया डी से हमने निकाल लिया आर सबसे पहले ठीक है अब गोला कार कैफसूल का एतन यानि volume of spherical capsule तो गोले का ही formula आप अबलाई करोगे चार बटे 3 पाई र क्यूब चार बटे 3 पर से हम पाई कमान 22 बटे 7 आर क्यूब आर आपका आगया 1.75 इसका क्यूब थ्री टाइम आगे हम थ्री टाइम इस प्रकार लिखेंगे ठीक है कट करोगे इसको 7 बंजा 7 यह आएगा 0.25 ओपर 422 0.25 1.75 1.75 का आपस में multiply करोगे तो मिलेगा आपको 67.375 नीचे 3 बचाएं ऐसे नीचे लगा दो ठीक है अब डिवाइड कर लेना 3 से जब डिवाइड करोगे तो आपको आंसर मिलेगा 22.46 यह 4 यहाँ पर देखो 22.45 ऐसे बढ़ता जाएगा तो हम 4.6 लिख सकते हैं ध्यान रखना ठीक है अब आगे लिख दोगे आप इंग्लिस में therefore the volume of medicine needed to fill the spherical capsule is 22.46 mm cube हिंदी में अथा गोलाकार के अफसूल को भरने के लिए 22.46 mm3 तबा क्या अफशकता है ठीक है यह आपका आंसर हो जाएगा question number 1 and 2 are multiple twice questions प्रस्ण संख्या एक एवम दो बहुविकल प्रस्ण है question 1 है if the radius of the cone is doubled and the height of the cone is reduced to one-fourth then what will be the change in the volume of cone हिंदी में यदि एक संकू की तरज़ा को दोगुना तथा उसकी उचाही को घटा कर एक चौथाई कर दिया जाए तो उस संकू के I-ten में क्या परिवर्टन आएगा पहली condition में तरज़ा R है उचाही H है दूसरी condition में तरज़ा दोगुनी होगी दो आर हो जाएगा उचाई खटा कर एक चोथाई H पटेज 4 हो जाएगा अब दोनों तरीके से आइतन निकाल लो जो आंसर होगा उस हिसाब से हम option चोज कर लेंगे ठीक है? आंसर देखो आंसर बन दिया है यानि कि given पहली स्थिती में यानि कि in first condition तरिज्जा R है उचाई H है अपने मेडियम के coding लिखना तो आइतन निकाल लो यानि कि volume 1 by 3 pi R square H से में ही रहेगा क्योंकि R H से में ठीक है इन second condition दूसरी स्थिती में तरिज्जा डबल हुई तो 2R उचाई 1 बटा 4 तो H बटे 4 हो जाएगा ठीक है आइतन निकालो फिर से volume formula apply करो value रखो 1 बटा 3 pi से म R पर 2R double time H पर H by 4 solve करो 2 2 जब 4 2 से 2 cut हो गया मतलब सेम आ गया 1 upon 3 pi R square H तो आपने क्या देखा second condition में भी वही आइतन है जो first condition में है कोई changing नहीं है तो आप क्या लिखोगे कोई बदलाव नहीं समझ गे answer 1 complete है clear एकला question देखो कहीं पर doubt होगा बता देना question number 2 the curved surface area of a right circular cone of unit height and unit waist radius is 1 उचाई तथा 1 तरज्जा वाले लंब वरित्य संकू का वक्र प्रिष्ठेट शेत्फल है यानि R भी एक दिया है 1 का मतलब और H भी एक दिया है ठीक है solution देखो answer 2 दिया है यानि की given तरज्जा आर वान है उचाई H वान है L निकालेंगे यानि की तरज्जा उचाई slant height formula apply करो इसकी value रखो क्या मिलेगा आपको root में 2 हमें निकालना क्या संकु का वक्र प्रिष्टेश हेत्फल CSA of कौन formula होता pi R L इसकी value रखो pi पे pi R पर रख सकते हैं 1 L आप निकाल चुके root में 2 value रखो तो आंसर मिलेगा root 2 pi C option right हो जाएगा अगला question question number 3 find the total surface area of a solid hemisphere of radius 2 cm use pi equal to 3.14 2 cm तरज्या वाले अर्थ गोले का कुल प्रिष्टेश हेत्फल ग्याद के जिए pi की जगे 3.14 का प्रियोग करना है solution answer number 3 R पता है कितना दिया है 2 cm TSA of hemisphere English में लिखो इंदे में अर्थ गोले का कुल प्रिष्टेश हेत्फल formula होता 3 pi R square 3 पर 3 pi की बेलू 3.14 रखना है R पर 2 double time रखो multiply करो 37.68 cm square answer आजाएगा answer number 3 में अगला question question number 4 if the height and slant height of a cone are 21 cm and 28 cm respectively find its volume यद एक संकु की उचाई और त्रेक उचाई क्रमसा 21 cm और 28 cm है तो उसका आएटन ग्याद कीजिए solution देखो answer number 4 उचाई H पता है तरेक उचाई L पता है तो पहले हम R निकालेंगे formula होता root में L square minus H square इसकी value रखो L पर 28 H पर 21 square ठीक है solve करने पर R मिलेगा 7 root 7 फिर निकालना आएटन यानि की volume इसका formula apply करो 1 बटे 3 pi R square H value रखो 1 बटे 3 पर सें pi कमान 27 बटे 7 R पर 7 root 7 double time H पर आपको 21 रखना है आगे solve करो 7 से 7 cut हो जाएगा 3 बटे 3 7 बटे 1 बचेगा 22 into 7 into 7 और यह जो root है इसमें से भी 7 एक equal होके बाहर निकलाएगा तो इन सब कापास multiply करोगे आपको answer मिलेगा 7546 centimeter cube ठीक है answer 4 हो जाएगा अगला question question number 5 find the volume 28 square centimeter एक गोले का इतन ग्यान किजिए जिसका प्रिष्ठी है 28 centimeter है solution answer 5 गोले का प्रिष्ठी है शेथफल यानि कि surface area of sphere दिया 28 formula इसर एप्लाइ करो 4 pi r square equal to 28 तो r square 4 pi divide में हो जाएगा 4 से cut करोगे 4 बचे 4 7 बचे 28 यानि कि 7 upon में pi मिलेगा square इजर से down के root लग जाएगा तो इस पर गार लिख सकते अब यहाँ पर देखो ध्यान से 7 upon में 22 कैसे आया यह root में 7 है और pi कमान 22 बचे 7 रख सकते हैं आगे 6 पर होगे तो उपर root में 7 रहेगा यह number प्लट जाएगा 7 उपर हो जाएगा 22 नीचे तो उपर pair बन जाएगा 7 निकलेगा नीचे root 22 ऐसे लिख देंगी तो यहाँ पर direct लिखा गया है ठीक है आगे देखो ध्यान से तो R आप ध्यान रखना I10 का formula अप्लाई करो अब अब इसके बाद में आगे I10 का formula अप्लाई करो यानि volume का 4 by 3 pi r cube सेम लिखो 4 by 3 pi पर 22 अपॉन में 7 R पर 7 अपॉन में root 22 triple time ठीक है अब देखो 77 कट हो गया बचा 4 अपॉन में 3 22 77 का multiply करो 49 नीचे इन दोनों का pair बन जाएगा तो इसमें से एक बाहर निकलाएगा तो हम लिख सकते हैं 22 और इसका pair नहीं बनेगा तो ऐसे लिख देंगे अब आगे देखोगे 22 से 22 कर जाएगा 4 upon 3 सेम लिखा 49 upon में root 22 हर का परमिये करण करेंगे क्योंकि root में नमबर है तो उपर भी root 22 नीचे भी root 22 से multiply करेंगे ठीक है उपर आजाएगा 449 root में 22 और नीचे 3 इन दोनों का pair बन जाएगा 22 निकलाएगा तो उपर मल्टिप्लाइ करो 49 का 4 से 196 root में 22 सेम लिखो और नीचे 3 का 22 से 66 यहीं पर रोग दो cm3 आंसर हो जाएगा ठीक है आंसर नंबर कौन से हो जाएगा आपका 5 ठीक है अगला question देखो question number 6 two cones have their height in the ratio 4 ratio 5 and their adi of their basis in the ratio 5 ratio 2 find the ratio of their volumes दो संकों की उचाईयों का अनुपाद 4 अनुपाद 5 है उनके अधार की तरज्जाओं का अनुपाद 5 अनुपाद 2 है संकों के आयतन का अनुपाद ग्याद कीजिए solution answer 6 माना उचाई let height h1 4x h2 5x तरज्जाए माल लेंगे r1 5x r2 2x ठीक है तो ratio निकालने यानिक अनुपाद हिंदी वाले लिखेंगे पहले संकों का अनुपाद बटे दूसरे संकों का अनुपाद इंगलिस वाले volume of first cone upon volume of second cone formula apply करोगे direct value रखो एक बटे तीन पाई उपर पहले के लिए r1 5x 5x double time और h1 4x रखोगे नीचे के लिए 1 बटे तीन पाई same r पर 2x 2x double time और h5x अब आगे देखो ध्यान से यहाँ पर आपको समझना है काटने पिटने में गलती होगी ठीक है तो यहाँ पर देखो एक बटे तीन पाई से एक बटे तीन पाई कट हो गया x से x x से x x से x 5 से 5 कट हो गया 2 2 जा 4 से 4 कट हो गया उपर 5 बचा नीचे 1 बचा यानि 5 ratio 1 आपको answer मिलेगा question number 6 में clear है अगला question question number 7 2 spheres have their radii in the ratio 1 ratio 2 find the ratio of their surface areas 2 गोलों की तरज्जाओं का अनुपाद 1 अनुपाद 2 है गोलों के प्रिष्टिय शेथफल का अनुपाद गयात कीजिए solution देखो last question है answer number 7 माना तरज्जाओं लेट रेडियस r1 x r2 2 x क्योंकी 1 ratio 2 दिया है तो यह x हो जाएगा यह 2 x हो जाएगा ठीक है तो अनुपाद यानि की ratio निकालेंगे तो हिंदी में पहले गोले का प्रिष्टिय शेथफल बटे में दूसरे गोले का प्रिष्टिय है शेथफल इंग्लिस वाले लिखेंगे surface area of first sphere कट हो गया x से x कट हुआ x से x उपर 1 मिलेगा नीचे 2 तो जा 4 यानि की 1 ratio 4 आपको आंसर मिलेगा question number 7 में question number 1 and 2 are multiple twice questions प्रस्ण संख्या 1 एवं दो बहुबिकल प्रस्ण है question number 1 देखो question number 1 the difference in the highest and the lowest value of data is called आंकडों के अधिक्तम और निवंतम मान में अंतर कहलाता है तो उसे बोलते हैं परिसर यानि की range b option right हो जाएगा first में ठीक है second question which of the following does not represent data graphically इन में से कौन आंकडों का लेखिये प्रदर्शन नहीं करता तो यहां पर आपका d option right हो जाएगा work map यानि class size बाकी आयत चित्र दंडालेक बारम बारता बहुज तीनों करते हैं ठीक है तो कहरा है कि नहीं करता तो आपका option right होगा d work map यानि की class size ठीक है question third पे आजाओ question number third 25 चात्रों का भार नीचे दिया गया है the weight of 25 student is given below निम लिखित बारम बारता तालिका को पूरा कीजे complete the following frequency table सबसे पहले याँ पर भार यानि weight इधर frequency यानि की बारम बारता है तो सबसे पहले देखो 35 कितनी बार है ठीक है न तो ध्यान से देखो याँ पर count करोगे 35 तो याँ पर देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 याँ पर लिखोगे 8 इसी परकार 36 कितने time है 3 4 5 6 6 लिखेंगे इसी परकार 37 देखो कितनी बार है तो ये 8 ये 6 है 37 कितनी बार है ध्यान से देखो 1 2 3 4 4 टाइम है 38 देखो कितनी बार है 8 6 4 फिल कर दो 38 कितनी बार है 38 1 2 3 4 5 6 7 7 टाइम है ठीक है तो ध्यान से देखो आप ऐसे फिल कर देना 35 8 टाइम है 36 6 टाइम है 37 4 टाइम है 38 7 टाइम है टोटल इस्टुडेंट है 25 अगर इनको आप प्लस करोगे 8 प्लस 6 प्लस 4 प्लस 7 तो आपको मिलेगा 25 35 जो कि क्या होगा आपका योग यानी की सम होगा लेकिन हमें योग यानी की सम लिखना नहीं है केवल ये टेबल कंप्लेट करना है ठीक है मतलब कि आपको टोटल इतना ही फिल करना यह आपका आंसर हो जाएगा ठीक है अगला कोशन देखो कोशन नमबर 4 Given below are the marks secured by different students in a classroom out of 100 नीचे एक कक्षा के विविने छात्रों ज्वारा सो में से प्राप्त अंक दिये गए है विद्यार्थी आने की स्टुडेंट अंक आने की marks A, B, C, D, E, F 70, 40, 65, 25, 85, 85 दिया गया है ठीक है दो कोशन किये गए पहला कोशन कहरा है कि Draw a bar graph to represent the marks of the students अंकों को दर्शाने के लिए एक दंड आले खहने की बार ग्राप बनाएं दूसरा कोशन है Which students secure the maximum marks किस विद्यार्थी ने सबसे अधिक अंक प्राप्त किये तो सबसे पहले हम बार ग्राप बनाएंगे ठीक है ध्यान से देखो solution answer number 4 का first यह आपका x axis है यानि x x और यह y axis है यानि कि y x ठीक है इसे आपको ग्राप paper पर बनाना है scale का इस्तेमाल करना है pencil का इस्तेमाल करना है बिलकुल सीधा बनाना है मैंने हाँ से बनाया टेड़ा मेड़ा है यह चीध ध्यान में रखना ठीक है तो यहाँ पर विद्यार्थी a, b, c, d, e, f हो जाएंगे इधर हमने पैमाना मान लिया 10, 10 का 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 तो a जो विद्यार्थी है उसके नंबर है 70 तो 70 यहाँ पर है ठीक है a का इस हिसाब से बनेगा 70 इसके बाद में b, विद्यार्थी जो है उसके 40 है 40 यहाँ पर है तो b के लिए 40 यह हो जाएगा c का 65 है तो 60 और 70 के बीचों बीच में 65 होगा यहाँ पर 30 प्रकार c का हो जाएगा उसके बाद में d का 25 है तो 20 और 30 के बीचों बीच में 25 होगा 25 यहाँ पर हो जाएगा उसके बाद में e 80 है 80 उपर साब साब पता चल रहा है e 80 का हो जाएगा f 35 है तो 35, 30 और 40 के बीचों बीच में होगा यहाँ पर 35 का हो जाएगा ठीक है यह आपका अंसर हो जाएगा first अब second question पर कह रहा है कि किस विद्यार्थी ने सबसे अधिक अंक प्राप्त किये तो ध्यान से देखो सबसे ज्यादा अंक अंक इधर हैं सबसे highest क्या है यह है ठीक है ना तो e answer लिखोगे e विद्यार्थी तो second का अंसर में लिखोगे e ठीक है य ठीक है लेकिन सबसे ज्यादा पूछा है तो यहां पर आंसर आपका आएगा e ठीक है अगला question देखो कहीं पर डाउट होगा तो बता देना question no.5 draw a histogram for the following data निमने लिखित आंकडों के लिए आयत चित्र बनाएं कक्षा यानि क्लास पारंबारतनी frequency दी गई है ठीक है तो हम कक पैमाना लेंगे 0,10,20,30,40,50 और बारंबारता के लिए पैमाना मान लेंगे 10 का 10,20,30,40,50 तो हम सत्तर तक लिखेंगे ठीक है solution देखो answer no.5 एक्स अक्ष पर क्लास यानि की कक्षा हो जाएगी 0,10,20,30,40,50 वाई अक्ष पर बारंबारता यानि की frequency हो जाएगी 0,10,20,30,40,50,78,70 10 के gap के हिसाब से पैमाना लेंगे ठीक है अब ध्यान से देखो 0,10 के बीच में frequency है 30 तो 30 यहाँ पर है 0,10 के बीच में 30 यहाँ पर हो जाएगा उसके बाद में 10 से 20 पर 65 है तो 65, 60 और 70 के बीच में होगा यहाँ पर, ठीक है ना बीच और बीच में, ठीक है यह हो जाएगा 65 फिर 20 से 30 पर 45 है, 45, 40 और 50 के बीच और बीच में होगा, यहाँ पर होगा, यह 45 हो जाएगा 30 से 40 पर 30 है, 30 यहाँ पर है, 30 है हो जाएगा 40-50 पर 10 है तो 10 यहाँ पर है यह हो जाएगा तो मतलब कि इस प्रकार बनेगा यह 30 है यह आपका 65 है यह 45 है यह आपका 30 है और यह 10 है ठीक है तो इस प्रकार से यह आयत चित्रियाने की हिस्टोग्राम बन जाएगा इस एक साथ यह assessment complete है total 5 questions थे 5 answers complete हो गए है कहीं पर कोई doubt है comment कर सकते हो आप pencil, scale और graph paper का इस्तेमाल करना ताकि सीधा और साथ बने आप इसे color भी कर सकते हो लग लग ठीक है ना ताकि यह देखने में अच्छा लगे मिलते हैं अगली वीडियो में thank you for watching